कार्यक्रम Ye Desh He Hamara. कहते हैं हम होंगे कामयाब, लेकिन आज की चर्चा है कब होंगे कामयाब। अगर विपक्ष में राहत है तो आहत भी तो कोई होगा।
अगर 400 पार हो ही रही थी साहब तो नीतीश जी के पैर क्यों पकड़े, क्यों जयंत जी के पैर पकड़ने पड़ गए?
इन्होंने शपथ पत्र भरवाया था, बंगला नहीं लेंगे, गाड़ी नहीं लेंगे, सिक्योरिटी नहीं लेंगे, फलाना नहीं लेंगे, बच्चों की कसम खाते congress समर्थन नहीं लेंगे, और आज congress के चरणों में गिर के कैसा समर्थन कर रहे हैं आज?
उत्तर प्रदेश के युवा का अपमान करोगे और उत्तर प्रदेश के युवा से वोट मांगोगे आप?
कोई नेता किसी, सुनिए सुनिए, अगर अगर अगर
rahul gandhi ने बोला ऐश्वर्या राय बच्चन के लिए,
जी ने बोला वो उसके हिसाब से खराब है।
शिव जी भी डांस करते थे, कृष्ण जी भी डांस करते थे, इसके बारे में
ये शिव जी और कृष्ण जी तक पहुंच जाए, राहुल जी तक नहीं पहुंच पाएंगे।
ऐश्वर्या राय पर जो टिप्पणी करी,
हैसियत नहीं है बोलने की राहुल जी के खिलाफ। आएंगे देखिएगा।
rahul gandhi हमारे इंडिया गठबंधन के नेता हैं, हम rahul gandhi के समर्थक।
नहीं नहीं, अरे तो भगवान शंकर हमारे भगवान हैं।
आप देख रहे हैं Ye Desh He Hamara अमीश देवगन के साथ।
नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमीश देवगन और आप देख रहे हैं देश का सबसे प्रतिष्ठित वीकेंड कार्यक्रम Ye Desh He Hamara. दिलीप कुमार की एक सुपरहिट फिल्म थी जिसका नाम था व्यूअर्स नया दौर, और इस फिल्म का एक गीत है नए दौर की इस सियासत में बिल्कुल फिट बैठ रहा है। वो गीत है साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला थक जाएगा मिलकर बोझ उठाना। कुछ इसी अंदाज में गठबंधन की डील एक के बाद एक करके सील हो रही है, दिल्ली से बिहार तक और उत्तर प्रदेश से गुजरात तक। हम साथ साथ हैं का संदेश देते हुए विपक्ष एनडीए और प्रधानमंत्री मोदी को 2024 में मात देने की ताल ठोक रहे हैं। हालांकि इस डील में congress के को कुछ बड़े कॉम्प्रोमाइज भी करने पड़ रहे हैं। दिल्ली की सात लोकसभा सीटों में से congress के हाथ सिर्फ तीन सीटें आ रही हैं और 80 लोकसभा सीट वाले उत्तर प्रदेश में, देश के सबसे बड़े सूबे में congress को कुल मिलाकर 17 सीट मिल रही है, जिसपे कुछ समाजवादी पार्टी के अपने कैंडिडेट उतरेंगे congress के सिंबल पर। जबकि 2019 चुनाव में congress 67 सीट्स पर चुनाव लड़ी थी। यह अलग बात है कि जीत मात्र रायबरेली ही पाई और तिरसठ सीटों पर congress की जमानत जब तक हो गई थी। शायद इसी हकीकत को समझते हुए congress दिल पर पत्थर रखकर एक बहुत बड़ी कुर्बानी दे रही है और कहते हैं सोनिया गांधी और प्रियंका गांधी वाड्रा ने यह डील सारी खुद सील करी है। लेकिन सबसे बड़ा प्रश्न है, क्या सबके साथ आने से 2024 में विपक्ष का अच्छा टाइम आ जाएगा? आज इसी मुद्दे पर जनता जनार्दन के बीच होगी देश की सबसे बड़ी पॉलिटिकल बहस। Ye Desh He Hamara में कहते हैं हम होंगे कामयाब, लेकिन आज की चर्चा है कब होंगे कामयाब।
समाजवादी पार्टी के साथ भारतीय राष्ट्रीय congress पार्टी का सीट शेयरिंग को लेकर समझौता हुआ। भारतीय राष्ट्रीय congress और आम आदमी पार्टी के बीच सीटों को लेकर समझौता हुआ है।
उत्तर प्रदेश में बात बन गई। दिल्ली में congress आप एक साथ, बिहार में congress आरजेडी की डील पक्की। करीब आठ महीने के महामंथन के बाद विपक्षी गठबंधन में हलचल शुरू हो गई है और इसी के साथ जीत का दावा भी हो रहा है।
कि 2024 के अंदर बीजेपी अगर नहीं हारी लोकसभा चुनाव तो दो के अंदर आम आदमी पार्टी इस देश को बीजेपी से मुक्ति दिलाएगी।
इतनी मजबूती के साथ ये अलायंस भाजपा का सामना करेगा, क्योंकि भाजपा हर फ्रंट में फेल नजर आ रही है।
सीट शेयरिंग पर बात बनते ही राहुल की रैली में akhilesh yadav के शामिल होने का रास्ता खुल गया है। खबर यह भी है कि 3 मार्च को पटना के गांधी मैदान में तेजस्वी यादव की जन विश्वास यात्रा के समापन पर आरजेडी बड़ी रैली करने वाली है, जिसमें rahul gandhi शामिल हो सकते हैं। यानी अब विपक्षी गठबंधन साझा ताकत दिखाने की तैयारी में है।
congress के युवराज परिवार ने क्या कहा? यूपी के नौजवान नशेड़ी है। मोदी को गाली देते देते तो इन्होंने दो दशक बिता लिए, लेकिन अब यूपी के नौजवानों पर ही ये लोग अपनी फ्रस्ट्रेशन निकाल रहे हैं।
लेकिन आज सबसे बड़ा सवाल है कि सीट शेयरिंग के मामले में आधे से ज्यादा रास्ता तय करने के बाद क्या एनडीए के लिए चुनौती बढ़ गई है? आज इसी पर होगी जोरदार चर्चा।
और चलिए आगे बढ़ने से पहले, मेहमानों के परिचय से पहले आपको बता देते हैं कि आज की चर्चा के तीन बड़े मुद्दे क्या हैं। दिल्ली और उत्तर प्रदेश, बिहार में गठबंधन से एक बड़ी संजीवनी प्रदान हो रही है और क्या यह बीजेपी के लिए एक बहुत बड़ा झटका हो सकता है, यह मूल सवाल है। क्या 400 प्लस के, दूसरा बड़ा प्रश्न है, 400 प्लस के टारगेट में क्या कामयाब होगा एनडीए? क्या एनडीए के लिए भी अब यह सवाल, यह निशान बन गया है कि 400 के पार चला जाएगा? और तीसरा बड़ा मुद्दा यह है कि congress पार्टी ने एक बड़ी कुर्बानी दी है। क्या congress पार्टी अपने जो कुर्बानी है उससे क्या कुछ माइलेज हासिल कर पाएगी, या फिर congress पार्टी का पॉलिटिकल डिबैकल हो जाएगा 2024 के अंदर? ये कुछ आज के बड़े प्रश्न हैं जो बड़े गंभीर पॉलिटिकल सवाल हैं। और आज मेरे साथ पांच गंभीर मेहमान भी हैं इस विषय पर सार्थक चर्चा करने के लिए, और मेरे साथ मेरे युवा मित्र हैं जो कि आज सवालों की बौछार लगाएंगे। आप सबका भी अभिनंदन है। स्वागत करिए भारतीय जनता पार्टी के नेता, प्रवक्ता और member of parliament doctor Sudhanshu Trivedi का।
स्वागत करिए एनडीए के घटक दल आरएलडी के नेता रोहित अग्रवाल का। स्वागत करिए समाजवादी पार्टी के नेता राजकुमार भाटी जी का। स्वागत करिए आम आदमी पार्टी के नेता, प्रवक्ता, विधायक राजेश गुप्ता जी का। और india alliance के लिए हमेशा बैटिंग करने वाले विवेक श्रीवास्तव जी के लिए डबल तालियाँ, क्योंकि वो लगातार कहते रहे कि अलायंस बनेगा बनेगा बनेगा। बंगाल में तो ना बना, लेकिन चलिए उत्तर प्रदेश में ही बन गया, तो उनके लिए कुछ तो राहत की खबर आई। लेकिन सुधांशु त्रिवेदी, अगर विपक्ष में राहत है तो आहत भी तो कोई होगा। एनडीए आहत हो रहा है क्या?
इसमें आहत होने की कोई बात नहीं है, ये देखने की बात है कि सत्ता की लाचारी क्या क्या करवाती है। मात्र पिछले महीने की तो बात है कि अखिलेश वखिलेश थे, अखिलेश जी कह रहे थे चालू पार्टी है congress को, और congress कह रही थी चिरकुट पार्टी। तो जो चालू और चिरकुट कह रहे थे, करके कह कह के कर रहे थे एक दूसरे का अभिनंदन, उन्होंने कर लिया आप गठबंधन। और वो गठबंधन भी क्यों किया है? देखिए, ये दो दो ऐसे लोगों ने गठबंधन किया है जो दोनों युवा हैं मगर दोनों पचास वर्ष से ऊपर के हैं। तो आप इस गठबंधन की हकीकत वैसे ही समझ सकते हैं। और दूसरा, दोनों युवाओं ने अपने कुल गौरव में क्या कीर्तिमान स्थापित किया है। आ, हमारे rahul gandhi जी, उनके पिताजी 400 सीटें लेके आए थे, वो 44 पे ले आए। आ, हमारे अखिलेश जी, बताइए, मुलायम सिंह जी ने उन्नीस सौ नवासी में पार्टी खड़ी की, 90 में पहले वीपी सिंह जी का साथ लिया, अजीत सिंह जी को झटका दिया, फिर चंद्रशेखर जी को झटका दिया, अपनी पार्टी खड़ी की और 2012 में स्पष्ट बहुमत की सरकार लेके आए। अखिलेश जी सत्तावन पे ले आए। तो मुझे लगता है कि भारत की सत्ता के दो भूतपूर्व 50 वर्षीय युवाओं के राजनीति में भूतपूर्व हो जाने के भय से उत्पन्न होने के कारण यह किया गया गठबंधन है। और इस गठबंधन में कितनी गठ हैं, यानी गांठें हैं, और कितना बंधन है, यह आने वाले समय में बहुत स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ेगा।
जी। अच्छा, ये बताइए, एक सवाल अभी आप ही के जवाब से निकला, ये राहुल जी, rahul gandhi को आप हमारे क्यों कहते हैं? हमारे rahul gandhi, आपके कैसे rahul gandhi? वो तो congress के हैं।
देखिए, ऐसा है कि कोई भी व्यक्ति जो राजनीति में, अभी आपने कहा ना, हमने कहा कि हर व्यक्ति बड़ा ही चकित होकर देख रहा है, तो अगर चकित होकर देखना है तो जिस व्यक्ति को देखने का आभास होगा तो उसे rahul gandhi नजर आएँगे।
जी। जी जी।
इसलिए हमारे, क्योंकि वो जब से चले हैं, कहां से, गुवाहाटी से, तो चौपाटी में देवड़ा जी अलग हो गए थे, वो बंगाल पहुंचे थे तो ममता जी अलग हो गई थी, वो झारखंड पहुंचे थे तो मुख्यमंत्री बदल गया था, वो बिहार पहुंचे थे तो संयोजक नीतीश कुमार जी इधर आ गए थे।
जी।
अब किसी तरीके से वो वहां पहुंचे हैं यूपी में, चलो तब तक जयंत जी अलग।
लेकिन अब कमान दीदी के हाथ में आ गई है। अब प्रियंका गांधी वाड्रा पॉलिटिकल डील कर रही है, राहुल नहीं कर रहे हैं।
आ, ये एक इस पे भी बात कर देता हूं।
जी जी, मैं मैं इस पर आपकी राय लूंगा, लेकिन राजकुमार भाटी के पास आता हूं। राजकुमार भाटी, ये देखिए, पूरा पूरा एनडीए लगा रहा कि डील नहीं हो रही, मीडिया ने भी बोला डील नहीं हो रही, लेकिन असल में आप डील सील करके आ ही गए। आपने भी, यानी समाजवादी पार्टी के नेताओं ने भी बहुत कुछ कहा, congress के नेताओं ने तो और भी ज्यादा कहा, लेकिन फाइनली काम हो गया। लेकिन चलिए अलायंस तो हो गया, क्या मोदी को टक्कर दे पाएगा ये अलायंस? क्योंकि सपा बसपा का अलायंस हुआ था 2019 में, शायद उससे बड़ा कोई अलायंस नहीं था जिसमें आरएलडी भी शामिल थी, शायद उससे बड़ा अलायंस उत्तर प्रदेश की पॉलिटिक्स में नहीं था। तब भी आपकी सीटें 2014 में भी पांच थी, 2019 में भी पांच थी। तो अब बदलेगा क्या? क्योंकि congress का वोट शेयर पांच छह परसेंट है, दैट्स it.
हमारे सुधांशु त्रिवेदी जी ने अभी जो कह रहे थे ना हमारे rahul gandhi, तो मैं भी वही कह देता हूँ, हमारे सुधांशु त्रिवेदी जी ने शुरुआत की, सबसे पहला सेंटेंस बोला सत्ता पता नहीं क्या क्या करा दे। बिल्कुल सही बात है, सत्ता ये करा देती है कि जो नीतीश कुमार ये कह रहे थे कि नरेंद्र मोदी के हाथ खून से रंगे हुए हैं, इनके साथ हम कभी नहीं जाएंगे, और जो मोदी जी ये कह रहे थे इसका डीएनए चेक करो, इसका डीएनए खराब है, और अमित शाह ये कह रहे थे अब तमाम दरवाजे बंद हो चुके हैं, अब नीतीश कुमार के लिए कोई दरवाजा नहीं है।
पकड़ लिया सुधांशु जी,
उसी नीतीश कुमार की चौखट पे नाक रगड़नी पड़ी बीजेपी को।
जोरदार बात, जोरदार बात। इस पे जवाब लेते, जवाब ले लेते, जवाब ले लेते।
सत्ता जो करा दे। नहीं नहीं अभी अब अभी तो आधे आधा ही मिनट हुआ, एक एक और
नहीं नहीं, ये अच्छा पॉइंट है आपका, जवाब ले लीजिए नहीं क्या? नहीं, तीस सेकंड का जवाब ले लीजिए। सुधांशु त्रिवेदी, मैं रिबटल आपको अलाउ करता हूं, बताइए। ये तो फंसा दिया, ये तो फंसा दिया आपको इन्होंने बहुत बुरी तरह से। नीतीश जी के बारे में आप क्या बोलते थे, अच्छा आरएलडी के बारे में आप क्या बोलते थे, अब सबको आप भी तो ले रहे हैं साथ, आपको भी तो लग रहा है कि अगर सब साथ नहीं आएंगे तो आप निपट जाएंगे भाई।
इन्होंने मेरी बात आधी बोली, अगला सेंटेंस नहीं सुना। कह रहे थे नहीं, कह रहे हैं। ये तो पिछले महीने बोले हैं चालू और चिरकुट। भाई ये तो अभी पिछले महीने बोले हैं।
पिछले महीने भूतकाल हो जाता है।
और हमसे तो कब की बात कर रहे हैं? ये नीतीश जी ने कब कहा था कि खून से रंगे हुए हाथ? मैं चुनौती से कहता हूं, दिखाइए कहां स्टेटमेंट है।
2014 में दावे के साथ कहता हूं, 2014 में।
बिल्कुल नहीं कहा था उन्होंने 2014 में, वो तो 2002 में मंत्री रहे थे, सरकार में हमारी रहे थे।
हम्म हम्म वो तो वो तो पलटू चाचा पलटते रहते हैं, वो तो
क्या बात कर रहे हैं आप? तो इसलिए आहा, अब
आपका
पलटते रहते हैं।
सुनिए, अरे सुनिए साहब,
दुख भी खत्म नहीं हो रहा।
अब अगली बात कह दूं,
अगर अगर एक पार्टी है कोई उत्तर प्रदेश में, जो ये पलटने की बात कहते हैं, कोई एक पार्टी जिसने हर पार्टी से गठबंधन किया है, वो है समाजवादी पार्टी।
दस सेकंड जी जी
89 में मुलायम सिंह मुख्यमंत्री बने बीजेपी के सपोर्ट से। उसके बाद जब गोली चली हमने उनसे सपोर्ट विड्रॉ किया, चंद्रशेखर जी के साथ चले गए। फिर तिरानबे में आए बसपा के सपोर्ट से, फिर उसके बाद आए 2003 में congress के सपोर्ट से। भाई साहब ऐसा कोई बचा नहीं जिसको इन्होंने ठगा नहीं। एक पॉलिटिकल पार्टी बताइए जिसके साथ आपने गठबंधन ना किया।
ठीक है, जवाब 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 जवाब। अब इन्होंने पकड़ लिया, अब इन्होंने पकड़ लिया। देखिए कुल मिलाकर राज बड़े सारे हैं और ये युवा पीढ़ी को सब पता लग जाता है आजकल। बताइए
नहीं मत सुधांशु जी क्यों कुरेद रहे हैं इतिहास को? क्या सुधांशु जी को ये पता नहीं है कि इनकी इनकी सरकार भी बीएसपी के समर्थन से ही बनी थी, बहन जी के समर्थन से ही बनी थी?
हमारी बसपा की सरकार हमारे समर्थन से बनी थी, हमारी सरकार बीएसपी के समर्थन से नहीं बनी
क्या क्या उत्तर प्रदेश में
एक सेकेंड, तीस सेकेंड बोल ले।
थी।
क्या उत्तर प्रदेश में अभी भी भारतीय जनता पार्टी का तीन पार्टियों से गठबंधन नहीं है?
क्या ओम प्रकाश राजभर ये नहीं कहते थे इस योगी को तो मठ में छोड़ के आऊंगा, इस योगी को तो कीर्तन करना सिखाऊंगा? आज वही ओम प्रकाश राजभर, आज वही ओम प्रकाश, तो ओम प्रकाश राजभर क्यों है इनकी पार्टी में, तो क्यों कुरेद रहे हैं?
लेकिन आप खुद, खुद ही कीर्तन कर रहे हैं उनके साथ, अब खुद ही कीर्तन कर रहे हैं उनके साथ। जी
दूसरी बात इन्होंने कही थी, इसमें बहुत गांठें हैं गठबंधन में। बिल्कुल मैं इनकी इस बात से भी सहमत हूँ। इसमें गांठें इसलिए ज़्यादा हैं कि इसमें ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं। ये गठबंधन में केवल congress सपा नहीं है, इंडिया गठबंधन में वो किसान भी हैं जिनके ऊपर बीजेपी के नेताओं की गाड़ियां जिन्हें रौंद देती हैं, वो किसान भी हैं जो सात सौ लोग शहीद हो जाते हैं, जिन्हें राजधानी में नहीं घुसने दिया जाता, जिनके लिए कीलें ठोकी जाती हैं सड़क पर, जिनके लिए पानी की बौछारें और गोलियां चलाई जाती हैं। इस गठबंधन में वो वो मजदूर भी हैं जिनके लगातार हक मारे जा रहे हैं। इस गठबंधन में ओबीसी वर्ग के छः हज़ार आठ सौ स्टूडेंट भी हैं जिनके लिए हाईकोर्ट का आदेश है कि इन्हें ज्वाइनिंग कराओ।
जी जी जी
दो साल से योगी जी ज्वाइन नहीं करा रहे हैं। इस गठबंधन में वो बहन बेटियां भी हैं।
ठीक है, जवाब जवाब।
हाथरस की बेटी को रात को दो बजे उसके परिवारजनों पर लाठियां चला के मिट्टी का तेल डालकर जिसकी डेड बॉडी जला दी जाती है।
बिल्कुल आपने सही कहा कि
इस
अच्छा, संदेश खाली
हाथरस,
गठबंधन में वो वो
पे क्या कहना है?
हाथरस की चिंता है, हाथरस की,
भी हैं। और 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 बनारस यूनिवर्सिटी पे क्या
और संदेश खाली पे क्या कहना है? अभी उसमें मुंह में दही जम
बिल्कुल बोलिए,
कहना है?
जाएगा। संदेश खाली,
बनारस हिंदू विश्वविद्यालय पे क्या कहना है?
हाथरस की चिंता है, संदेश खाली के अंदर कितनी औरतों के साथ क्या क्या
संदेश खाली,
बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के अंदर बेटी के
हुआ है?
वो तो गिरफ्तार
साथ गैंगरेप
नहीं व्यूअर्स एक सेकंड,
है भाई।
होता है।
संदेश शाहजहां शेख पे बोलने का हैसियत नहीं हो सकती, वो अबू हाजरा है।
बताता हूं, बताता हूं। नहीं नहीं, मैं नहीं चिल्लाया था बीच में, मैं नहीं चिल्लाया था, मैं मैं नहीं चिल्लाया था बिल्कुल भी।
नहीं नहीं देखिए ये ये इंपॉर्टेंट मैटर है। एक सेकंड, एक सेकंड, एक रुकना पड़ेगा, रुकना पड़ेगा, रुकना पड़ेगा, रुकना पड़ेगा, आपको रुकना पड़ेगा।
आखिरी वाक्य बोल के, आखिरी वाक्य बोल दूं केवल।
देखिए व्यूअर्स, क्या हुआ है संदेश खली के अंदर, क्या हुआ है?
चलो हम तो रुकते ही रहते हैं।
मतलब वहां पर औरतों को उठाया जाता है उनके हस्बैंड्स, उनके भाइयों के सामने, उनके पिताओं के सामने, और शाहजहां शेख और उसके गुंडे कहते हैं कि ये औरत तुम्हारी होगी, लेकिन ये सुंदर है और ठीक दिखती है तो हम इसको लेके जाएंगे, और प्रशासन कुछ नहीं कहता। मुझे कहता है, मुझे, मैं कह रहा हूं कि चीफ जस्टिस ऑफ जो बंगाल हाई कोर्ट है उसने जो टिप्पणी करी है, जरूर व्यूअर्स उसको पढ़े और सुने क्या बोला है। आजाद भारत के अंदर इस तरह की घटना किसी ने नहीं दिखी और सबके मुंह सिले हुए हैं। एक हाथरस हुआ था, तमाम लोग छाती पीट रहे थे, तमाम विपक्षी नेता छाती पीट रहे थे, लेकिन बंगाल के संदेश खली पर ऐसा मौन है कि कोई कुछ बोलना नहीं चाहता, क्योंकि बंगाल में ममता बनर्जी की सरकार है। शर्मिंदगी की प्रकाशता हुई है संदेश खली के अंदर। आजाद भारत में ऐसा इंसिडेंट किसी ने नहीं देखा। मैं
नहीं, महत्वपूर्ण बात यह है कि वो आदिवासी हैं, मगर दूसरा वाला वोट तगड़ा वाला है, तो समाज के वर्गों के प्रति भी प्रतिक्रिया वोट के तराजू पर तौल कर देखी जाती है।
संदेश खाली की घटना पर एक भी कोई राजनीतिक दल या कोई व्यक्ति संवेदनाहीन नहीं है। सब चाहते हैं दोषियों के खिलाफ कार्रवाई हो।
कितने लोग गए आपके? क्या
मैं बता रहा हूं,
नहीं नहीं गए गए
डेलीगेशन भेजा? सिर्फ भारतीय जनता पार्टी और लेफ्ट
बता रहा हूं,
नहीं।
ने भेजा और किसी ने
बता तो रहा हूं। अब आप सुनोगे,
नहीं, लेफ्ट ने तो भेजा है,
नहीं भेजा डेलीगेशन।
सुनोगे तो बताएंगे,
लेफ्ट ने भेजा।
लेफ्ट ने भेजा है,
हाँ बताइए, बताइए, डेलीगेशन गया कि नहीं गया?
आप सुनोगे तो बताएंगे। पहले दिन, जिस दिन घटना प्रकाश में आई, पहले दिन बंगाल के मुख्यमंत्री का बयान आ गया कि हम एक भी दोषी छोड़ा नहीं जाएगा, हम इसे गंभीरता से ले रहे हैं इस घटना को, और
नहीं, गलत, गलत,
उन्होंने बचाव किया
उसमें गिरफ्तारी हुई है,
गलत।
शाहजहां शेख का,
बंगाल के मुख्यमंत्री ने क्या बोला?
गिरफ्तारी गिरफ्तारी हुई है।
चुनौती दे।
आप लोग, आप लोग पढ़ के देखिए, बंगाल के मुख्यमंत्री ने बोला है, ममता बनर्जी को कोट अनकोट कर रहा हूं कि ये सब लोग बीजेपी के लोग हैं, वहां बीजेपी की ये
और और आपने जो अमीश जी कहा,
हाँ बिल्कुल
औरतें हैं। और अब मतलब सोचिए क्या बोल रही है एक मुख्यमंत्री, वो भी महिला मुख्यमंत्री, मैं आपको कह रहा हूं कि छोड़िए पॉलिटिक्स, थोड़े छोड़ दीजिए पॉलिटिक्स को। हमने कश्मीर में सुना था कि हमें कश्मीर चाहिए हिंदू मर्दों के बगैर और हिंदू औरतों के साथ। हमने बंगाल के संदेश खली के अंदर ये इस समय देख रहे हैं लाइव, और कोई कुछ नहीं कह रहा। समाज पूरा चुप है, पॉलिटिकल वर्ग पूरा चुप है, सिर्फ लेफ्ट और बीजेपी है जिन्होंने अपने वहां पर डेलीगेशन भेजे, बाकी कोई बोलने को तैयार नहीं है इस देश के अंदर। शर्मिंदगी की पराकाष्ठा है ये। और मैं आपको कहता हूं कि जो संदेश खली में हुआ है, मेरे रोंगटे खड़े हो गए जब मैंने वो सुना। मतलब आवाज बंद हो जाए लोगों की जो संदेश खली में हुआ है। महसूस करके देखिए व्यूअर्स, अगर आपके परिवार के साथ ऐसा हो या आपके किसी जानकार के साथ ऐसा हो तो आप क्या महसूस करेंगे। उस तड़पन को महसूस करिए जो संदेश खली में हुआ है। उनके पतियों के सामने, उनके भाइयों के सामने, उनके पिताओं के सामने लड़की को उठा के लेके जाता है और कहा जाता है कि ये घर में तो तुम्हारे रह रही है, लेकिन पहला हक हमारा है। संदेश खली में बहुत दर्दनाक हादसा हुआ है, लेकिन विषय हमारा वो आज है नहीं, इसलिए मैं दूसरे विषय पे आता हूं। रोहित अग्रवाल, पाला तो आपने भी बदल लिया, क्या कहना चाहते हैं आप?
देखिए, एक बात समझनी पड़ेगी अमीश भाई कि इंडिया गठबंधन से एक एक करके लोग निकलते जा रहे हैं। क्यों निकलते जा रहे हैं, इस पे चिंतन करने की जरूरत है। देखिए, इंडिया गठबंधन में किसी के पास रीढ़ की हड्डी नहीं है किसी भी मुद्दे पे स्टैंड लेने की। हर मुद्दे के ऊपर या तो मीडिया का बहिष्कार कर देते हैं या भाग जाते हैं, प्रवक्ता इनके चुप हो जाते हैं। इनसे पूछिए, rahul gandhi अपनी bharat jodo yatra लेके गए बनारस में, कहते हैं कि साहब उत्तर प्रदेश के युवा शराब पी के झूम रहे हैं और उत्तर प्रदेश के युवा रात में शराब पी के झूमते हैं। इससे ज्यादा शर्मनाक बयान हो सकता है क्या? उत्तर प्रदेश का युवा, उत्तर, भाई साहब आप क्या बीच में बोल रहे हो?
इसमें क्या शर्मनाक है?
आपका है क्या उत्तर प्रदेश में?
इसमें क्या शर्मनाक है?
क्या है आपका उत्तर प्रदेश में? ऐसे डिबेट नहीं होगा अमीश भाई, ये अगर बीच में बोलेंगे तो मैं बोलने नहीं दूंगा,
नहीं नहीं, शर्मनाक क्या है इसमें? इसमें क्या शर्मनाक है?
अरे 40 सेकंड बोलने दीजिए ना उनको विवेक भाई, 40 सेकंड।
याद रखना। नहीं नहीं, मैं बीच में बीच में बोलोगे तो बोलने नहीं दूंगा।
नहीं नहीं नहीं, शर्मनाक क्या है?
एक बात समझ लेना, उत्तर प्रदेश के युवा शराब पी के घूमते हैं उत्तर प्रदेश की सड़कों पे।
अगर शराब पी करके कोई नेता किसी, सुनिए सुनिए, अगर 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 मतलब मैं सड़क पे जाऊं और मुझको दंगा दिखे तो मैं बोलूं ही ना।
उत्तर प्रदेश के युवा का अपमान करोगे और उत्तर प्रदेश के युवा से वोट मांगोगे आप? आप उत्तर प्रदेश के युवा की जो आज, आज दशा, नहीं, ये बीच में बोलने से नहीं चलेगा,
नहीं नहीं, मैं
दंगा,
ऐसे नहीं चलेगा।
आपसे पूछ रहा हूं सर।
अरे आपका उत्तर प्रदेश में है क्या भाई साहब?
अरे है क्या, आपका है क्या?
क्या है आपका?
हाँ, आप तो दल बदलू हैं, आपका क्या है?
बिल्कुल है, हमारा है, तभी तो, तभी तो समाजवादी पार्टी हमें ढूंढ रही है, तभी तो हमें समाजवादी पार्टी ढूंढ रही है।
आपकी कोई आइडियोलॉजी है? आइडियोलॉजी होती तो रहते ना यहाँ पे, ना
हमारा ना होता तो क्या करते?
देखिए विवेक
आप सेक्युलर, ना आप
नहीं
विवेक विवेक,
कम्युनल, ना आप हिंदुत्व।
अमीश भाई, ऐसे डिबेट नहीं होगा।
देखिए वो 10 सेकंड नहीं बोले, उनको
देखिए
नहीं ठीक है, बोले जरूर, बिल्कुल बोले जरूर, बिल्कुल
40 सेकंड का मौका दीजिए। अभी आम आदमी पार्टी के विधायक साहब भी कुछ नहीं बोले।
देखिए, एक, एक स्थिति बिल्कुल साफ है कि rahul gandhi वहां पे अराजकता फैलाते हैं।
बोले जरूर।
इनकी जो राज्यसभा सांसद हैं जया बच्चन, उनके परिवार के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणियां करते हैं।
जया बच्चन,
मैं रिपीट नहीं करना चाहता हूं यहाँ पे जो टिप्पणियां की।
अमिताभ बच्चन और ऐश्वर्या बच्चन के लिए
क्या बोलेंगे भाटी यहाँ पे? भाटी जी बोलेंगे यहाँ पे कि जया बच्चन के खिलाफ जो rahul gandhi ने बोला गलत है? पूछिए इनसे, स्टैंड लेने से भाग जाएंगे।
नहीं, भाटी जी बोलेंगे जी।
बोलूं?
लेकिन अब आप बताइए भाटी जी, आप इतने टाइम से मीडिया में आ रहे हैं, मतलब ऐश्वर्या बच्चन और अमिताभ बच्चन मीडिया में डांस करते हुए हमें देख रहे हैं, rahul gandhi बोल रहे हैं, कब देख लिया आपने पिछले 5 साल में ऐश्वर्या राय का लेटेस्ट इंटरव्यू बताइए किसी न्यूज चैनल को या किसी न्यूज़पेपर को।
नहीं, राहुल गांधी ने, rahul gandhi ने ये कहा अपने भाषण में कि जब वहाँ राम मंदिर का वो प्राण प्रतिष्ठा हो रही थी तो कोई मजदूर, किसान, कोई ओबीसी, दलित कोई वहाँ दिखाई दिया?
कमाल की बात है, ऐश्वर्या राय बच्चन को इस तरह से बोला जाएगा। जी।
वहाँ दिखाई दिया अमिताभ बच्चन, ऐश्वर्या बच्चन और ये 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 इस तरह से कहा उन्होंने।
ऐश्वर्या राय तो आई भी नहीं थी राम मंदिर प्रतिष्ठा में, ये
हाँ, नहीं, नहीं आई थी, नहीं आई थी।
नहीं नहीं, जो उन्होंने बोला तो इसमें कौन सा नहीं, उन्होंने यही तो भाषण दिया, यही तो भाषण दिया उन्होंने।
सच्चाई है। ये झूठ बोलने की मशीन बन चुके हैं इंडिया गठबंधन वाले। ऐश्वर्या राय तो आई भी नहीं थी राम मंदिर प्रतिष्ठा में,
अब जो, अब जो रोहित भाई कह
मतलब राहुल गांधी को
तो अब इसके ऊपर क्या
रहे हैं,
ऐश्वर्या राय आए नहीं, आए नहीं, उनको दिख रही है राम मंदिर में।
जया बच्चन इनकी सांसद हैं, ये स्टैंड लेंगे?
अरे भैया,
अब तो रिपीट कर रहा जो उन्होंने।
ये देख रहे हैं, बस ये है गठबंधन।
rahul gandhi से कहूंगा चश्मा उतारो भाई, जिन मजदूरों ने उसे बनाया था उस पर प्रधानमंत्री फूल बरसाते दिखे, और जिन बड़े-बड़े लोग यहां बात कर रहे हैं वो भगवान पे फूल बरसा रहे थे, वो फूल फेंकने वालों में थे, और वो मजदूर वो थे जिन पे फूल
यस,
वो सिर्फ कॉरपोरेट जगत
गिराए जा रहे हैं।
अच्छा ठीक है, ठीक है, एक, एक, एक सेकंड, एक सेकंड।
और फिल्म जगत का इवेंट था, कॉरपोरेट जगत और फिल्म जगत का इवेंट था वो।
आप लोग में, आप लोगों ने प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम देखा था? मैं, मैं एक सेकंड, मैं, मैं कह, मैं आपको पूछना चाहता हूं, और मैं को कि खुद सौभाग्यशाली था कि मैं भी प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम में इनवाइटेड था, मैंने भाग लिया। किसने ऐश्वर्या राय बच्चन को देखा था वहां पर? देखा था आपने? नहीं देखा ना?
नहीं देखा।
तो राहुल जी को कहां से दिख गई?
राहुल जी को पता नहीं कहाँ से दिख गए, वो खुद तो आए नहीं राम मंदिर की राम प्राण प्रतिष्ठा में।
वैसे एक
उनको।
जी, उन्हें और, और मैं बताऊं,
सीरियस बात है,
नहीं नहीं, तो कॉरपोरेट जगत के नेताओं, फिल्म जगत के, के लोगों का वहां क्या काम था?
अमिताभ बच्चन का विजुअल अगर आया भी होगा तो एक दो मिनट के लिए आया होगा, तीन मिनट के लिए आया होगा, उससे ज्यादा तो विजुअल आया नहीं। वहां पर वहां पे साढ़े चार पांच हजार संत थे और बड़े बड़े संत थे, बड़े बड़े महात्मा थे। ओके, रे,
कितने थे सर? कितने फिल्म स्टार थे?
उंगलियों पे गिनने लायक, उंगलियों पे गिनने लायक, और
और फिल्म स्टार क्या कर रहे थे?
अरे उंगलियों में आठ
संत थे सैकड़ों में।
अरे सर, इवेंट मैनेजमेंट था भारतीय जनता पार्टी का,
दस, आठ दस।
जब, जब सैफई में फिल्म स्टार नचवाते थे तब आवाज नहीं निकलती थी मुंह से।
प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन का 2024 के उद्घोष था। कॉरपोरेट जगत का हर आदमी था वहां, कॉरपोरेट जगत का हर आदमी था, फिल्मी दुनिया का हर आदमी था, बैटिंग चल रही थी, 2024 के चुनाव का
अरे जब सैफई में फिल्म स्टार
अरे आपके नेता को भी बुलाया था, ऐसा दुर्भाग्यशाली कौन होगा?
उद्घोष था। हाँ, हम भाजपा के इवेंट में नहीं जाएंगे।
बुलाया गया राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में और गए नहीं, कमाल की
नहीं नहीं, हम भाजपा के इवेंट में नहीं जाते,
नहीं नहीं नहीं, सुनिए,
बात है। अब जिनको बुलाया जाएगा वो
हम भाजपा के इवेंट में नहीं जाएंगे।
ये
ना
जाएंगे, इनको कार्ड
राम मंदिर में
हम गए,
मिलता ये भी चले जाते,
नहीं जाएंगे,
नहीं नहीं, ना हम गए, ना हम गए, ना शंकराचार्य गए,
जाते कि नहीं जाते?
नहीं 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 नहीं, ये राम मंदिर में नहीं जाएंगे, ये फुरफुरा शरीफ के गद्दी नशी पीरजादा अब्बास सिद्दीकी के कदमों में सजदा करने जाएंगे और उनसे गठबंधन करेंगे।
ना हम गए, ना शंकराचार्य गए। और आपने तो शंकराचार्य को ही बाहर कर दिया।
राम मंदिर में धर्म नजर आएगा,
इन्होंने
राजेश गुप्ता,
फुरफुरा शरीफ में मजहब है, मजहब नहीं नजर आता है, धर्म नजर आता है,
नहीं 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 नहीं,
ठीक है, मैं, मैं, मैं राजेश गुप्ता,
धर्मनिरपेक्ष।
इन्होंने, इन्होंने तो शंकरा,
और मैं एक सीरियस बात कहना चाहता हूं,
अब शांत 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 शांत,
इन्होंने तो माननीय शंकराचार्य को ही राजनीति के चक्कर में हिंदू धर्म से निष्कासित कर दिया।
ये विषय नहीं है, ठीक है। वैसे तो arvind kejriwal और भगवंत मान भी चले गए
प्रधानमंत्री सबसे बड़े शंकराचार्य।
ये ऐसे शंकराचार्य को जेल में किसने डाला था?
रामलला के दर्शन करेंगे।
नहीं, जेल में क्या, जब उन्होंने मना किया तो आपने क्यों की प्राण प्रतिष्ठा?
और वो भी तब जबकि वो दीपावली की पूजा कर रहे थे।
22 तारीख को क्यों की प्राण प्रतिष्ठा?
हाँ।
जब उन्होंने रामनवमी के दिन कहा था, आपने क्यों की?
अरे हो गई, अरे हो गई राम मंदिर की।
क्योंकि आपको इलेक्शन में बेनिफिट चाहिए था राम मंदिर का।
अच्छा एक, एक सेकंड, मैंने आपको, मैं आपको कई बार बोल चुका हूं, प्राण प्रतिष्ठा हो चुकी है, रोने से कुछ नहीं होने वाला।
जी
आप जाइए मंदिर में दर्शन करिए, कुछ नहीं होने वाला।
वैसे एक मैं सीरियस बात कहना चाहता हूं सर, एक बात, एक अमिताभ बच्चन वाले पे मैं एक बात कहना चाहूंगा।
arvind kejriwal भी नहीं, एक सेकंड, राजेश गुप्ता बोलने पहले।
अमिताभ बच्चन स्वर्गीय राजीव गांधी जी के क्लास फेलो रहे हैं।
आपके पिताजी का जो व्यक्ति क्लास फेलो रहा, जिसको आप चाचा कहते थे, फोटो अवेलेबल हैं बचपन में किस ढंग से राहुल और प्रियंका के साथ, कम से कम इतनी शर्म रखनी चाहिए थी कि अपने पिता के मित्र के वो राजनीतिक मर्यादा जो माननी चाहिए थी।
यस यस यस
और दुख की बात यह है कि जया बच्चन जी की बहू
भाई राजनीतिक मर्यादा नहीं नहीं
शांत शांत।
के लिए कहा जा रहा है और इनके मुंह में दही जमा है।
नहीं, जो अमिताभ बच्चन के लिए भी शब्द यूज किए गए,
आप सोचिए, इसे मैंने कहा था सत्ता की लाचारी, इसे
अमिताभ
नहीं, सत्ता की
मैंने कहा
बच्चन, अमित अमिताभ
लाचारी अमिताभ बच्चन की है।
था कुर्सी की बलिहारी।
नहीं नहीं अम, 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 अमिताभ नहीं, कमाल क्या,
सुधांशु त्रिवेदी जी, सत्ता की लाचारी अमिताभ बच्चन की है। जया बच्चन जा रही है समाजवादी पार्टी के टिकट से, अमिताभ बच्चन बैटिंग कर रहे हैं बीजेपी की, अमिताभ बच्चन बैटिंग कर रहे हैं बीजेपी की।
अमिताभ बच्चन रहे सांसद congress के, भाजपा के नहीं रहे, इलाहाबाद से चौरासी में
यही यही है
कमाल ये क्या, एक
सांसद रहे।
गठबंधन, यही है गठबंधन, इंडिया गठबंधन।
सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, अब एक सेकंड, अब एक सेकंड, मैं कहता हूं कि it is a political freedom of a wife. अगर Jaya Bachchan, अगर अगर जया बच्चन समाजवादी Party के साथ जाती है, एक सेकंड, और अमिताभ अमिताभ बच्चन को अमिताभ बच्चन को जया बच्चन को फॉलो करने की जरूरत नहीं है, और जया बच्चन को अमिताभ बच्चन को फॉलो करने की जरूरत नहीं है।
Yes I agree, I agree. तो फिर राजीव गांधी की दोस्ती ना बताएं ना। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
एक सेकंड, हमसे अगर कोई व्यक्ति बुजुर्ग है, अगर एक सेकंड एक सेकंड, हमसे कोई व्यक्ति अगर बुजुर्ग है और हमसे 25-30 साल बड़ा है, हमारे बाप का मित्र है, हमारे पिता का मित्र है, तो हम उसको जी करके तो संबोधित
तो फिर राजीव गांधी का किस्सा क्यों सुना रहे हैं?
नहीं, तीस साल बढ़े।
कर ही देते हैं, लेकिन तू तड़ाक करके अमिताभ बच्चन को बोला जा रहा है और कोई बोल नहीं रहा, और समाजवादी पार्टी के नेता इस पर चुप है। मतलब जया बच्चन उनकी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है। अरे गठबंधन होगा, लेकिन मजबूरी ये क्या हो गई कि भरे बाजार मजाक उड़ाया गया और कोई कुछ बोलने को तैयार नहीं है। मैं एक आता हूं आपके पास आ, गुप्ता जी, क्या आपको लगता है कि मोदी का मुकाबला कर पाएंगे? और हमारा आज का शीर्षक है कब होंगे कामयाब?
देखिए, ये जो गठबंधन ये बता रहे हैं कि india alliance की बार बार बात करते हैं और बार बार इस तरीके से दिखाते हैं कि जैसे मोदी जी अकेले लड़ रहे हैं। उनतालीस पार्टियों का तो गठबंधन है ही, साथ में उसकी तीन सबसे बड़ी पार्टियां कौन सी है? एक का नाम है ईडी, दूसरी का सीबीआई और तीसरे का इनकम टैक्स। ये ये जो बेवकूफ बनाने के तरीके हैं, अगर 400 पार हो ही रही थी साहब तो नीतीश जी के पैर क्यों पकड़े, क्यों जयंत जी के पैर पकड़ने पड़ गए? 400 पार हो रही है तो कश्मीर में भी नए नए लोगों से रात को बात होने की कुछ चर्चे सुनाई दे रहे हैं, कौन रात को गया, रात को मिले।
फारूक अब्दुल्ला,
हाँ, तो रात को अगर फारूक अब्दुल्ला मिलने गई तो कोई तो मिला होगा ना, तो रात को मिल रहे हैं, 400 पार हो रही है, इतनी टेंशन क्यों है फिर? क्यों उद्धव ठाकरे की पार्टी को तोड़ना पड़ा? क्योंकि उद्धव ठाकरे के पिताजी तो ओरिजिनल हिंदू हृदय सम्राट थे, उनके बेटे को आप कुछ भी कह सकते हो, वो तो आपके रोल मॉडल रहे होंगे, तब तो आप थे भी नहीं जब वो हिंदुओं की राजनीति की बात करते थे। उनके बेटे की पार्टी को आपने तोड़ लिया, फिर भी आपका पेट नहीं भरा, फिर भी आपको डर लगा, तो आपने कहा क्या करें, तो आपने शरद पवार जी की पार्टी को तोड़ लिया, फिर भी मन नहीं भरा, यार congress के अशोक चौहान जी को तोड़ लिया। तो आपको अगर 400 पार हो रही है तो आपको सबके पैर क्यों पकड़ने पड़ते हैं? क्योंकि इनको मालूम है कि जनता बेवकूफ नहीं है, जनता को साफ दिखाई दे रहा है कि रोज रोज अपने ही एक्स गवर्नर के ऊपर आपने छापा मार दिया। क्यों मार दिया? क्योंकि उन्होंने कहा कि पुलवामा में जो 300 लोग मरे उसकी जिम्मेवार आपकी सरकार थी, उन्होंने कहा था लिफ्ट कराओ, आपने नहीं कराया। 300 आरडीएक्स कहां से आया? 300 किलो आप आज तक बता नहीं पाए। आपके ही टाइम पे सारे काम हुए, आप कहते हो हमने तो आतंकवाद खत्म कर दिया। अरे लोगों को कितना बेवकूफ बनाओगे, कितना लोगों को छलोगे, कितना लोगों को ठगोगे? और आप कह रहे हो कि हमने नहीं ठगा।
आपने जितना लोगों को बेवकूफ बनाया, मुझे लगता है हिंदुस्तान की राजनीति के अंदर कोई इतना बेवकूफ नहीं बना होगा। और इसी हिंदुस्तान में देखिए,
ऐसा कोई ठगा नहीं जिसे इन्होंने ठगा नहीं।
आपको लग रहा है पब्लिक बेवकूफ बन रही है?
नहीं देखिए सुनिए
नहीं नहीं अमीश जी,
आपको एक एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, आपको लग रहा है पब्लिक बेवकूफ बन रही है?
एक मिनट, मुझे मैं ये
ये बेवकूफ है सारे बैठे हुए, और व्यूअर्स उस तरफ, वोटर्स आप लोगों के।
देखिए, वैसे तो जनता का जो फैसला होता है वो सबको मान लेना चाहिए, ठीक है, लेकिन जनता को बेवकूफ बनाने के तरीके तो है ना कि कॉम्प्लान नहीं पियोगे तो बच्चा बड़ा नहीं होगा। तो हमारे बाबा ने तो कॉम्प्लान नहीं पिया, लेकिन वो बड़े हो गए। हमारे पिताजी ने भी नहीं पिया, हमने थोड़ा पिया, हमारे बच्चे शायद और ज्यादा पिए। तो वो यही करते, अगर हमको वोट नहीं दोगे हिंदू खत्म हो जाएंगे। अरे भाई, हिंदू पहले भी थे, आज भी है, कल भी रहेंगे, कोई खत्म नहीं कर सकता। लेकिन तुम कॉम्प्लान पिला रहे हो, अगर नहीं होगा तो ऐसा नहीं होगा। डराने की राजनीति, पोलराइजेशन की राजनीति, अस्सी परसेंट लोगों की राजनीति करके बेवकूफ बना रहे हो।
डराने की राजनीति, ठीक है। अब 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 जवाब, ओके ओके। आम आदमी पार्टी के विधायक साहब और नेता प्रवक्ता राजेश गुप्ता जी का बयान कि आप डराने की पॉलिटिक्स करती हो। और देखिए ये सीबीआई ईडी वाला कोई आरोप आप पर नया नहीं है, ये सब लोग आप पर लगाते हैं। मतलब सीबीआई ईडी ऐसा ही होता है कि विपक्ष के नेताओं के द्वार ही पहुंच जाता है, डोरबेल उन्हीं की बजा देता है। ऐसा तो सुधांशु जी इतना इत्तेफाक तो इत्तेफाक से होता नहीं है।
आ, दोनों बातों का जवाब देता हूं। पहली बात, इन्होंने कहा किसके चरणों में गिरे पड़े। देखिए, आजकल वनडे क्रिकेट का जमाना आ गया, जब टेस्ट मैच होते थे तो अगर कोई बैट्समैन दोनों, हाँ मैं उसे बता रहा हूं, मगर इसलिए याद दिलाता हूं, दोनों इनिंग्स में जीरो पे आउट हो जाए तो उसे कहते थे चश्मा पहन लेना, दो जीरो।
अब तो टू ट्वेंटी का है, ट्वेंटी ट्वेंटी का।
congress पार्टी दो बार लोकसभा विधानसभा जीरो, दूसरी बार लोकसभा विधानसभा जीरो, जीरो जीरो पाने वाले में सड़सठ सीटें पाने वाली पार्टी जाके चरणों में गिर गई। ऐसा क्या देखा भैया congress में कि आज उससे गठबंधन करने पे आ गए और हमसे कह रहे हो हम गिर गए।
जी
और अभी देखिए कितनी शिद्दत से अजीत पवार जी के, उनकी शरद पवार जी की पार्टी तोड़ दी। अरे भाई वो संजय सिंह का वीडियो देखो जाके, ये सब परिवार की पार्टी, उत्तर से दक्षिण सुनिए, फलाना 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 फलाना। और उसके बाद शीला दीक्षित जी का याद है, पीछे लिखा हुआ बेईमान, और केजरीवाल जी ईमानदार, और आज दोनों साथ साथ हंस झंडा बरदार।
अब शीला जी तो है नहीं अब, शीला जी है कहां?
अरे साहब, इसीलिए कहते हैं देख तेरे संसार की हालत क्या हो गई, भगवान कितना बदल गया इंसान।
congress congress
कहां?
जो ये कहते थे कि आरोप लगते इस्तीफा देना चाहिए, वो अब जेल से जलवे से शासन करते हैं और कहते हैं हम कट्टर ईमानदार हैं।
सुधांशु जी,
जो एक बोतल के बदले दूसरा बोतल, एक पौवे के बदले एक पौवा फ्री देते हैं, वो कहते हैं हम शुचिता के झंडा बरदार हैं। इनकी टोपी कहां गई, मुझे चाहिए जन लोकपाल, वो भी आ गई। इन्होंने शपथ पत्र भरवाया था, बंगला नहीं लेंगे, गाड़ी नहीं लेंगे, सिक्योरिटी नहीं लेंगे, फलाना नहीं लेंगे, बच्चों की कसम खाते congress समर्थन नहीं लेंगे, और आज congress के चरणों में गिर के कैसा समर्थन कर रहे हैं आप। इसीलिए हमने कहा देख तेरे संसार की हालत क्या हो गई भगवान।
लेकिन देखिए ये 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 देखिए, अब आप कहते हैं कि देखिए बीजेपी वालों को जाना पड़ रहा है, लेकिन आपने जो पॉलिटिकल पार्टी अपनी बनाई वो सपा के विरोध में बनाई।
बल्कि एक लाइन में और कहना चाहता हूं सर, एक लाइन।
जी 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 जी, पांच सेकंड।
हम उन्नीस सौ इक्यावन में बने, अस्सी में भाजपा बने।
आज तिहत्तर साल हो गए हमने आज तक congress से गठबंधन नहीं किया। ये कसम खा के आओ, तिहत्तर दिन में congress से गठबंधन करके सरकार बनाई।
पॉइंट।
ये अंतर है हमारी फितरत और इनकी फितरत।
जी जी, आपने पूरी अपनी पॉलिटिक्स congress के विरोध में करी, सपा के विरोध में करी, डीएमके के विरोध में करी, शरद राव पवार के विरोध में करी, लालू यादव के विरोध में करी। आज उसी लालू यादव के साथ, उसी शरद राव पवार के साथ, उसी गांधी परिवार के साथ आपको इकट्ठा बैठना पड़ रहा है। तो पब्लिक, दिल्ली की जनता, पंजाब की जनता आपको जो अलग पॉलिटिक्स का, का मसीहा मानती थी, उनके साथ ये छल नहीं है, पॉलिटिकल धोखा नहीं है कि आपने बोला क्या और करा क्या?
देखिए, आपने जो हमारी पार्टी के बारे में कहा, जिन नामों की आप चर्चा कर रहे हैं, उन हमने करप्शन के खिलाफ पॉलिटिक्स करी, ठीक है?
यस,
उस वक्त वो नाम थे, अगर शीला दीक्षित जी का नाम था, हमने उसके बारे में बात करी, हमने अपने एफआईआर कराई, इन्होंने हमसे एसीबी छीन ली। अगर वो एसीबी हमारे पास होती तो हम कुछ करते, हमारे सारे दांत निकाल लिए, आप कहते हैं हमें काटते क्यों नहीं, आप दांत दो ना काटे तो हमें कहना। आप जब हमें कुछ करने नहीं देते, सुनिए, उसके उसके बाद में सुनिए, जो गठबंधन की ये बात बार बार करती है कि हमने, नहीं नहीं,
लेकिन लेकिन ये ये बोलकर आप फंस गए। मैं इसलिए बोल रहा हूं, आपने बोला कि अगर एसीबी होती तो हम कार्रवाई, वो भ्रष्ट है, हमारे पास एजेंसी नहीं है तो हम कार्रवाई
अरे
नहीं
नहीं कर पा
अरे अब तो
नहीं, इनके साथ
रहे, तो
दिवंगत हो गई, सुनिए
मिलकर सरकार बनाई।
साथ हो जाएंगे, तो साथ हो जाएंगे।
शीला जी अब दिवंगत हो गई, शीला जी अब दिवंगत हो गई, अगर होती होती तब तो नहीं नहीं नहीं, अगर होती तब तो कुछ इंक्वायरी होगी, एसीबी इंक्वायरी करती, फांसी थोड़ी देती, जो उसमें आता हुआ आता।
भैया जी भावनाओं में बह के ज्यादा बोल गए।
अब जैसे बार बार कह रहे थे कि कहाँ चले जाओ, बंगाल चले जाओ, बंगाल चले जाओ, अरे हम यहाँ पे खड़े होकर कह रहे हैं आप जो भी वहाँ पे शहजादा शेख है, शाहजहां शेख है, हमें तो नाम भी ढंग से नहीं पता, क्योंकि उन क्योंकि रुकिए रुकिए रुकिए
क्यों नहीं पता, क्यों नहीं पता इसका नाम,
और नाम नहीं पता।
रुकिए, सुनिए सुनिए बात सुनिए, आप बात सुनिए,
क्यों नहीं पता इसका नाम
सोचिए कितना
अरे सुनिए
शाहजहां शेख का?
संवेदनशील बयान है कि मतलब इनको कोई मतलब ही नहीं है वहां से।
सुनिए, अरे सुनिए, इनको इन्हीं नामों पे इनकी राजनीति चलती है, इनकी बात, इनकी राजनीति इन्हीं बातों में चलती है।
ये राष्ट्रीय पार्टी है, ये राष्ट्रीय पार्टी है, क्षेत्रीय पार्टी नहीं है।
मैं लेकिन ठोक के कह रहा हूं कि जो आदमी अगर उसने गलत करा उसको फांसी दे दो, तुम कह दो ब्रजभूषण सिंह को, तुम कहो ब्रजभूषण सिंह को फांसी दे दो, तुम्हारी हिम्मत है कुछ कह जाए ब्रजभूषण सिंह को, तुम्हारी आवाज नहीं निकलती।
आपको तो नाम ही नहीं पता, मतलब
ये जो पॉलिटिक्स है ना, अरे कौन सी कौन सी जांच, कब तक जांच होगी?
बृजभूषण सिंह को किस बात पे भाई कार्रवाई तो जांच तो हो रही है ना। तो
अरे दिल्ली पुलिस ने लिख के दिया हुआ है कि इनके खिलाफ साक्ष्य मिले हैं, आप उसके बाद में कौन सी जांच करना चाहते हो? आप कोई जांच नहीं करते, आप डर के बैठते हो क्योंकि यूपी के अंदर उनकी चौवन यूनिवर्सिटीज है, आपकी आवाज नहीं निकलती।
चौवन यूनिवर्सिटीज है, वो तो कुछ भी बोले चले जाएंगे।
आप इस किस्म की पॉलिटिक्स, आप किस्म की पॉलिटिक्स करे चले जा रहे हो।
ये चौवन का नाम बताइए, चौवन का नाम बताइए, फर्जी फर्जी आए बाएं साए कुछ भी बोल देंगे।
अरे क्या चौवन के नाम बताइए, चौवन के नाम बताइए, ये कोई बात है? चौवन के बारे में बता दो, कुछ भी बता दो, चौवन के नाम बता दो। अब आप ये काम करने के लिए बैठे हैं,
चौवन तो सर मतलब
तो व्यूअर्स, मेरे युवा मित्र यहां बैठे हैं, एक अंतराल के लिए रुक रहे हैं, लेकिन ब्रेक के बाद होंगे धारदार सवाल, धारदार जवाब। आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे जोरदार कार्यक्रम Ye Desh He Hamara.
भारत रत्न दे दो।
एक बार फिर आपका अभिनंदन है Ye Desh He Hamara में जोरदार तालियों के साथ अभिनंदन है आप सबका और आप सब मेहमानों का। और व्यूअर्स, आज हम चर्चा कर रहे हैं विपक्षी गठबंधन को लेकर।
मेरा सवाल पहले भाटी जी से है। सर, आप बोल रहे हैं कि हमारे किसान जो जवान हैं देश के, वो आज लड़ रहे हैं। ऐसे कौन से किसान हैं जो फरवरी और मार्च के महीने में जाके लड़ रहे हैं अपने खेत खलियान छोड़ के, जिससे उनको प्यार होता है? और मेरा दूसरा सवाल विवेक जी से है। सर, आप कह रहे हैं कि बिजनेस क्लास के लोग आए थे, एक्टर्स आए थे। तो सर ईश्वर क्या सिर्फ किसी एक के हैं? कोई एक ही जाएगा?
तो अमीरों के लिए मंदिरों में अलग लाइन क्यों लगानी सही है?
सर साधु जी जी
अमीरों के लिए मंदिरों में जैसे तिरुपति में लगती थी पहले, ज्यादा पैसा दो जल्दी दर्शन होगा।
अलग लाइन लगानी सही नहीं है, आप सही कह रहे हैं, किसी के सर ये तो कोई बात ही नहीं हुई ना।
क्या क्या क्या, एक सेकेंड, एक सेकेंड। अब देखिए, क्यों कई बार क्या होता है कि जो आप वहां पर नहीं थे, मैं वहां पर था। अब मैं आपको व्यूअर्स बताता हूं, क्योंकि आज बोला गया कि देखिए वीआईपी के लिए अलग लाइन होगी, वहां पर सब लोग सामान्य थे, साधु संत भी उसी लाइन में थे, रणबीर कपूर, आलिया भट्ट, कटरीना कैफ, विकी कौशल भी उसी लाइन पे थे, मेरे आगे लगे हुए थे, इसलिए मैंने खुद देखा है। सोनू निगम मेरे बगल में थे और कैलाश खेर मेरे बगल में थे।
तो सारे एक ही बिरादरी के थे।
एक सेकेंड रुकिए, अब सुनिए। और सारे साधु संत भी वहीं थे, एक एक व्यक्ति वहीं था, कोई खास लाइन नहीं थी। और हालात ये थे, अनुपम खेर का एक वीडियो देख लीजिए आपको, अगर अगले दिन अनुपम खेर एक कॉमन आदमी की तरह वहां गए हैं और दर्शन करके के लिए आए हैं।
नहीं नहीं, वो बॉलीवुड का इवेंट था क्या?
सामान्य बात यह है कि जिसको जहां मौका मिले दर्शन करे।
बॉलीवुड का इवेंट था क्या?
आप गए कि नहीं गए राम मंदिर के दर्शन के लिए?
हाँ, दर्शन करें।
गए कि नहीं गए?
बॉलीवुड बॉलीवुड का इवेंट था?
गए कि नहीं गए?
नहीं, नहीं गए, नहीं गए, नहीं नहीं, तो बॉलीवुड का इवेंट था क्या?
गए कि नहीं गए? तो फिर क्या मतलब आपका? जी
ये जो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी फैलाती है, और ये कौन किसान इस समय सड़क पर आएगा? ये फरवरी और मार्च का महीना किसान रबी की फसल में किसानों के लिए सबसे आराम का महीना होता है।
जी।
अप्रैल में कटाई शुरू हो जाएगी, फिर किसान बिजी हो जाएगा। तो एक तो ये व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी की फैलाई चीज़ है। दूसरी बात, आ, उनकी समस्याओं पर तो कोई ध्यान दे नहीं रहा कि वो मांग क्या रहे हैं, उसके उनके प्रति सहानुभूति भी तो होनी चाहिए। तर्क लेके आ रहे हैं, कौन सा किसान जींस पहनते हैं, कौन सा किसान पिज्जा खाते हैं, कौन सा किसान गाड़ियों में चलता है। ये अजीब कुतर्क हैं। किसानों की मांगें जायज हैं। इस देश में पिछहत्तर छिहत्तर साल की आज़ादी में किसान के साथ सबसे ज़्यादा अन्याय हुआ है। जब देश आज़ाद हुआ था, गेहूं की कीमत, गेहूं जो बिकता था पैंतीस पैसे किलो, और, और जो सीमेंट का एक बोरी आती थी एक रुपए की, तीन किलो गेहूं बेच के हम सीमेंट की एक बोरी खरीद सकते थे।
जी,
आज गेहूं बिकता बीस रुपए किलो और सीमेंट की बोरी है साढ़े तीन सौ रुपए की। हमें तो एक रुपए की आती थी।
सीमेंट बनती थी भारत में तब,
ये सवाल है नहीं, ये कुतर्क है, ये विषय से भटकाएंगे।
सीमेंट ये बनती है नहीं थी यहां तो बाहर से महंगी आएगी।
2014 के बाद थोड़ी बनी है।
उन्नीस सौ सैंतालीस में देखिए, सुनिए क्या बनता था क्या नहीं, जो मैंने कहा उसमें क्या गलत कहा।
अच्छा अभी कि तुम्हें सच्चाई पे जाने नहीं जा रहे, या तो बॉर्डर पे जाओ, देख के आओ, चीजों को समझ के आओ क्या हो रहा है। उस टाइम जब भगत सिंह देश की आजादी के लिए लड़ा था ना, तुम्हारी जैसी कोई लड़की खड़ी होकर पूछती कौन ऐसा लड़का है जो अपनी मां को छोड़ के देश के लिए लड़ने के लिए जाएगा, लेकिन वो गया क्योंकि उसके दिल के अंदर आत्मा थी। बहुत सारे लोग नहीं गए, दो परसेंट लोग भी आजादी के आंदोलन में नहीं गए, अपने काम देख रहे थे, अपनी दुकानें चला रहे थे। लेकिन ये दिल की भावना वाली बात होती है, वो जो किसान वहां पर आ रहा है वो जानता है, क्योंकि अगर किसान नहीं हुआ तो कुछ भी नहीं खा पाओगे।
जी जी जी, अब आप आपका पॉइंट क्या है? आप खड़े हो गए।
वैसे एक बात बताएं किसानों पे, अगर इन लोगों को सुनिए, आज सिर्फ चुनाव में नब्बे दिन रह गए, इन लोगों में जो बातें करें
जी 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 जी,
इनको कैसे पता नब्बे दिन रह गए हैं?
जरा भी दम होता है। सुनिए, अरे भैया तीस,
इलेक्शन कमीशन को यही बताते हैं, क्योंकि एक एक दिन इलेक्शन कमीशन को यही बताते हैं।
नॉर्मल नॉर्मल है ये तो, ये तो है ही नब्बे दिन रह गए।
तुमको कैसे पता नब्बे दिन रह गए? बताओ अभी तक नहीं नहीं, इलेक्शन कमीशन ने तो कहा नहीं, इनको पता है।
ए भाई, ए भाई, ये पढ़ा लिखा पार्टी वाला है, मई के अंत तक चुनाव होने ही होने भाई।
अरे भाई, अरे तुम नब्बे दिन,
हाँ
ये पढ़े लिखे पार्टी वाले
तुमको
बिल्कुल बिल्कुल सही बात
बोल रहे
तारीख कैसे पता
है।
हैं बच करने के बाद।
है?
अरे भैया आज चौबीस जनवरी से नब्बे दिन दौड़ो, चौबीस मई हुए ना, तो
तुम्हें तारीख कैसे पता है? नहीं तो तुम कैसे पढ़ते रहते
नहीं नहीं, ये पॉइंट है,
चौबीस मई से तो चुनाव आ ही
हो?
ये पॉइंट है,
जाने।
कैसे ऐलान कर रहे हो?
ये पढ़ा
तुम डेट
इसमें कोई गलत बात
लिखा,
बता दो, तो
नहीं है इसमें।
ये आ गए, क्या बत...
डेट बता दो।
डेट नहीं
बचकानी बात,
आप डेट बता दो,
नहीं नहीं, देखिए नहीं
क्या बचकानी
डेट बताओ,
नहीं, ये देखिए एक एक समय सीमा होती है
बात कह रहे हैं, क्या बचकानी।
नहीं नहीं डेट ही
जब
24 मई तक चुनाव नहीं होने, 24 मई तक चुनाव नहीं होने, अपरिहार्यता है।
बता दो आप। डेट, मैं कह रहा हूं चौबीस में तो नहीं, आप डेट क्यों बताते हो? आपको डेट पता है ना,
16 मई तक चुनाव हो जाने की पिछली बार भी हुए
हाँ और
आपने डेट पता है ना,
थे, डेट नहीं
और
आपको डेट बताओ,
बोली।
एक टाइम लिमिट होती है।
मगर मैं बताऊं,
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड,
डेट बता दो इनको।
सुनिए, मैं एक बात कह, अगर इनको जरा सी वो होती तो ये किसानों से कहते किसानों मत जाओ, इनकी सरकार कहती तुम वापस लौट आओ, 90 दिन बाद हम आने वाले सब कर देंगे, पर इनको पता है आएगा तो मोदी ही, इसीलिए सिर्फ चिल्लाने के अलावा कुछ नहीं है।
ठीक ठीक है, ठीक ठीक है, आपका पॉइंट क्या, पॉइंट क्या, पॉइंट क्या?
सर मेरा ये पॉइंट है कि आप बात कर रहे हो कि बॉर्डर पे जाके देखो, पर आप ही की सरकार थी जो बॉर्डर पे से जो जवान करके आए थे ऑपरेशन, उसकी वीडियो मांग रही थी, वो आप ही की सरकार थी।
पॉइंट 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 पब्लिक बोली।
वो आप और सर, सर दूसरा आप, आप लेफ्ट से जो कह रहे हैं कि बॉलीवुड का इवेंट है, जब इस्लाम के इम-, इमाम के चीफ चले गए तो उनके खिलाफ फतवा क्यों आ गया?
जी जी जी, yes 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 yes, Rohit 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 Rohit, अब रोहित अग्रवाल, रोहित रोहित अग्रवाल, नहीं प्रूफ तो मांगे गए ना भाई, प्रूफ तो मांगे गए।
देखिए अभी अभी वेट सवाल पूछा उन्होंने, अभी इन्होंने सवाल पूछा है, सुनिए
इस देश के अंदर सर्जिकल स्ट्राइक हुई, प्रूफ मारे गए। इस देश में बालाकोट स्ट्राइक हुई, नेताओं ने प्रूफ मांगे।
सुनिए,
और मैंने उस दिन कहा था कि जो नेता प्रूफ मांग रहे हैं उनको हेलीकॉप्टर में बांध के लेके जाओ और देखो वहां पे बम गिर रहे हैं, और एक आध अगर गिर जाए तो फिर पूछे ना क्यों गिर गया। मतलब कमाल है, बालाकोट एयर स्ट्राइक पे प्रूफ ये मांगते हैं, सर्जिकल एयर स्ट्राइक पे प्रूफ ये मांगते हैं। किसी ने ओसामा बिन लादेन का प्रूफ मांगा था अमेरिका से, अमेरिका से कि तुमने मारा है कि नहीं मारा? मारा है। पक्ष और विपक्ष वहां पर भी था, आज तक नहीं आज तक नहीं मांगा गया।
अभी अमन अल जवाहिरी मारा गया पिछले साल, किसी ने सबूत नहीं मांगा।
लेकिन हमारे देश की पॉलिटिक्स ऐसी है कि मांगा जाता है प्रूफ। ठीक है रोहित जी,
इंडिया गठबंधन में है क्या स्थिति कि साहब दल तो मिल रहे हैं यहाँ पे, पर दिल नहीं मिल रहे। क्यों? क्योंकि बस मोदी को हटाना है और देश पे युवराज को स्थापित करना है, इसलिए सिर्फ दल मिल गए।
कौन से युवराज, कौन से युवराज?
congress के युवराज, congress के युवराज को स्थापित करने के लिए bharat jodo yatra निकाली गई है।
अच्छा,
congress के युवराज को स्थापित करने के लिए इंडिया गठबंधन
वो कह रहे हैं बहुत हल्की
बहुत
बनाया गया है।
बात है।
ही हल्की बात है ये, हल्की बात दो कारणों से है।
क्यों हल्की बात है, क्यों?
अब मैं बता देता हूं सर आपको। पहली चीज ये, नहीं नहीं अब आप सुन लीजिए सर, बोलिए सर, बोलिए सर,
नहीं नहीं सर, आप आपको बताना ही तो एक चीज बता दो मुझे, सिर्फ एक सवाल है, आप मुझे बता दो। अगर आप बता दोगे तो मैं मान जाऊंगा कि चलो आप, आपको भी चिंता है पब्लिक की।
हाँ बोले, पूछे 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 पूछे,
बोलिए साहब, बोलिए
ये जो, ये, ये जो किसान आंदोलन दो हो रहा है,
सवाल जो पूछेंगे जवाब देना है विवेक भाई।
जी
एमएसपी की मांग छोड़ के बाकी सात सूत्री मांगे हैं किसानों की, वो कौन सी है जरा बता दो मुझे।
जी जी, नहीं नहीं आपको कोई तकलीफ है किसानों से?
नहीं वो तो मांगी पूछ रहे हैं आपसे।
अरे भाई साहब, मैं तो कह रहा हूं किसानों की मांगे मानो, मैं कह रहा हूं सात सूत्री मांगे बताओ, सात सूत्री मांगे बताओ,
आपको तकलीफ है? आप नहीं चाहते एमएसपी देना? हाँ सुन लीजिए अब आप, अब आप सुन लीजिए ना।
खराब है।
सात सूत्री मांगे।
अरे सर सुनिए तो,
हाँ
अगर देखिए मेरा इसमें बहुत ऑब्जेक्शन
सुनिए,
शांत शांत
है, मेरा बहुत ऑब्जेक्शन है इसमें
ये दशा है। नहीं नहीं, अच्छा आप गठबंधन के साथ ही गिनवाएंगे भाई, भाई
विवेक जी, विवेक जी की
सुन लीजिए, सुन लीजिए।
साहब, भाई साहब तो नहीं गिनवा पाए, अब
अरे भाई साहब सुन लीजिए,
ठीक है।
गठबंधन के साथ ही गिनवाएंगे। तो ये किसानों का सिर्फ वोट
अरे
अच्छा ये,
भाई।
चाहिए इनको।
किसानों की
अरे सुनिए तो
अच्छा ये एक ये अमिताभ बच्चन वाले पर आप क्या कहना चाह रहे थे, आप कुछ कह रहे थे?
नहीं देखिए, अमिताभ बच्चन वाली स्थिति ये है कि ये खुद को अमिताभ बच्चन बनना चाहते हैं। सैफई में जब अमिताभ बच्चन आके नाचते थे तब इनको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई थी, पर आज इनको बोलने में दिक्कत हो रही है akhilesh yadav जी को। जब सैफई में फिल्म स्टारों के जहाज उतरते थे किस तरीके से, जैसे ऑटो रिक्शा आती है ना, ऐसे जहाज उतरते थे सैफई के अंदर, तब इनको दिक्कत नहीं होती थी। पर राम मंदिर की प्रतिष्ठा में अगर उतर गए तो इनको तकलीफ हो रही है।
नहीं, ये इनको आपको आईएनडीआईए से निकलने के बाद ही महसूस हो रहा है, ये आपको आईएनडीआईए के निकलने के बाद ही सारी कमियां दिख रही हैं।
नहीं नहीं भाई साहब, नहीं, मैं, मैं, मैं जवाब दे देता हूं, मैं
अच्छा ठीक है,
गठबंधन नहीं
जवाब देता हूं, मैं जवाब
एक
नहीं सुनिए,
देता हूं,
एक एक सेकंड, दस सेकंड, दस सेकंड,
नहीं नहीं, सुनिए,
मैं जवाब देता हूं। तो आप ये तो
दस सेकंड, कुछ
आईएनडीए का गठबंधन
बताओ, आप ये तो बताओ हम आईएनडीआई
सवाल उनसे था।
कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पे आधारित है।
से क्यों निकले? क्योंकि आप धोखेबाज हो, क्योंकि आप धोखेबाज हो, क्योंकि आप अपने ही सहयोगियों के साथ धोखा देने का काम करते हो।
आज खुलासा, खुलासा करो क्यों निकले, एक सेकंड।
आप हमारे सिंबल पे अपना कैंडिडेट लड़ाना चाहते थे, इसलिए हम आईएनडीआई से निकले,
आप महत्वाकांक्षी हो, आप महत्वाकांक्षी हो, आपके
ठीक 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 है, ठीक ठीक
क्योंकि आप हमारी पार्टी का इस्तेमाल
एम्बिशंस कंट्रोल में नहीं है।
ठीक है।
करके, क्योंकि आपका कैंडिडेट अगर
सफाई में
नहीं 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 नहीं, नहीं आप आप
जाता तो जनता पूछती कि
जी जी जी
महत्वाकांक्षी हो,
मुजफ्फरनगर दंगों
भाई देखिए आप काफी
प्रॉब्लम ये है।
का क्या हुआ।
सारे हाथ खड़े हैं। ओके ओके ओके, मैं आपके पास भी आ रहा हूं।
मुजफ्फरनगर दंगों पे आपके मुंह से आवाज नहीं निकलती है।
अच्छा, सफाई की, की बात हुई और उन्होंने बोला कि वहां पे एक्टर्स आते थे और सबको पता है सफाई महोत्सव जब होता था तो बड़े बड़े एक्टर आते थे और उन्होंने बोला ऑटो रिक्शा की तरह जहाज आते थे, वो नहीं दिखते थे। प्राण प्रतिष्ठा में आठ एक्टर के आगे वो बुरा लगने लग गए। उन्होंने तो किसी ने वहां पर डांस भी नहीं करा था आकर, वैसे कोई मंच पे भी नहीं गया था।
राजनीतिक रा, राजनीतिक राजनीतिक विरोध हम करें, एक दूसरे की कमियां बताएं, अपनी अच्छाइयां बताएं, खूब शोर मचाएं, लेकिन हमारे मन में साहित्य और संस्कृति के प्रति सम्मान होना चाहिए। उन्हें हिकारत की नज़र से नहीं देखना चाहिए, उन्हें अपमानित नहीं करना चाहिए।
तो rahul gandhi जी को ये नसीहत दीजिए ना साहब, ये
बात तो सही कह
सैफई,
नसीहत rahul gandhi जी को दीजिए ना।
रहे हैं,
सैफई में जो होता था, सैफई में केवल फिल्मी कलाकारों के कार्यक्रम नहीं होते थे, सैफई में खेल भी होते थे, कुश्ती भी होती थी, कबड्डी भी होती थी, सैफई में भाषण प्रतियोगिता भी होती थी, प्रतिभाशाली बच्चों को सम्मानित भी किया जाता था।
अच्छी बात है,
आज भी कर रहे हैं akhilesh yadav जी, लैपटॉप दे के कर रहे हैं।
नहीं बिल्कुल ठीक बात है। सफाई, सफाई महोत्सव, आप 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 कह रहे हो कि सफाई महोत्सव था, उसको संस्कृति की एक संस्कृति का पूरा जागरण है।
इस देश नहीं, अब, अब रोहित भाई
एक सेकंड, एक सेकंड, आपने बोला
नहीं, मगर वो केवल सत्ता में होते तब होता था, अब आजकल क्यों नहीं होता?
मुझे सबसे कम मौका देते हो, आप बीच में काट देते हो बात।
नहीं नहीं बिल्कुल आपको पूरा मौका मिला सबसे ज्यादा।
नहीं नहीं, मैं रोहित भाई एक सप्ताह पहले तक तो किसान आंदोलन के भी समर्थन में थे, सैफई के भी समर्थन में थे।
मैं तो आज भी हूं, मैं आज भी हूं, मैं अपना स्टैंड क्लियर कर दूं, मैं किसान आंदोलन के समर्थन में आज भी हूं मैं, लेकिन
आज ये दोनों, आज, आज किसान तो आतंकवादी हो गए और सैफई
नहीं बोला, नहीं बोला,
ये जो राजनीतिक रोटियां सेक रहे
में, सैफई में नचनिया
नहीं बोला,
हैं,
आते थे, सैफई को भी आज देखिए सुनिए, अभी इन्होंने कहा पार्टी ऑफिस में, आपके नेता तो पार्टी ऑफिस में बैठा के किया था।
ये नहीं बोला।
समाजवादी पार्टी के विधायकों नहीं, बीच में आप बीच में बोले जा रहे हो, समाजवादी पार्टी के विधायकों से चुन के राज्यसभा में पहुंच गए और चले गए बीजेपी के साथ।
तो congress को क्यों नहीं बैठाया भाई? मैं इस पे जवाब देता हूं,
हाँ,
धोखा इन्होंने दिया कि हमने दिया?
मैं इस पे जवाब देता हूं,
और धोखेबाज भी हम ही।
महत्वाकांक्षी, इसको कहते हैं महत्वाकांक्षा।
अब आप एक एक है, एक के ऊपर दो नहीं, ये गलत है।
हमने अपने विधायकों से, हमने अपने विधायकों की वोट से राज्यसभा में पहुंचाया और धोखेबाज भी हम ही।
लेकिन अभी आपने, अभी इन्होंने बोला ना कि भारतीय संस्कृति का, को हम आगे बढ़ाने के लिए हम ऋतिक रोशन का उधर डांस कराते थे और सब
कैसे?
नहीं, डांस खराब चीज होती है, डांस खराब चीज होती है।
कार्यक्रम होते थे। एक, एक सेकंड, एक अरे बिल्कुल नहीं होती, बिल्कुल नहीं होती सर।
जिस लहजे में rahul gandhi ने बोला वो उसके हिसाब से खराब है।
rahul gandhi ने बोला ऐश्वर्या राय बच्चन के लिए, उस लिहाजे में
जो लहजा
शिवजी भी डांस करते थे,
क्या बोलते हो आप?
rahul gandhi का था वो सरासर खराब वाला था, जैसे
ऐश्वर्या राय बच्चन पे क्या बोलते हैं?
शिवजी भी
बोला
वो कोई हिकारत
डांस,
नहीं बोला?
की चीज हो।
शिवजी भी डांस करते थे, कृष्ण जी भी डांस करते थे। डांस खराब चीज है?
नहीं नहीं देख, ए, एक
मैं मैं
rahul gandhi ने जो बोला,
शिव जी भी डांस करते हैं,
जवाब देता हूं, इन्होंने मेरे नेता पे आरोप लगाया, मैं जवाब दे देता हूं।
नहीं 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 तो एक सेकंड, नहीं नहीं कमाल है,
आरोप नहीं लगाया, मैंने तो आपके आरोप का जवाब
नहीं नहीं
जो सफाई में डांस हो
दिया।
आरोप, हाँ तो मैं जवाब देता हूं आपको,
रहा था वो तो भारतीय संस्कृति थी।
तो धोखेबाज हमें आप हो
बिल्कुल आप हो धोखेबाज, क्योंकि
ऐश्वर्या राय, ऐश्वर्या राय के लिए
अरे सुनो,
2017
जो टिप्पणी करी rahul gandhi ने, उस पर आप क्या कहते हैं? एक सेकंड,
किसके बारे में?
ये शिव जी और कृष्ण जी तक पहुंच गए, राहुल जी तक नहीं पहुंच पाएंगे।
ऐश्वर्या राय पर जो टिप्पणी करी,
हैसियत नहीं है बोलने की राहुल जी के खिलाफ, और शिव जी और कृष्ण जी सबका कराएंगे।
नहीं आपने भगवान,
राहुल, rahul gandhi, rahul
इसीलिए जनता आपको वाकई में डांस कराएगी, देखिएगा।
नहीं नहीं,
gandhi हमारे इंडिया गठबंधन के नेता हैं, हम rahul gandhi के समर्थन में हैं, हम क्यों विरोध में जाएंगे?
अरे तो भगवान शंकर हमारे भगवान है, नहीं पर आप, नहीं नहीं तो भगवान,
आहो, जय बच्चन जी की
हम हाँ हाँ हाँ
एक सेकंड,
बहू
हाँ हाँ, हम समर्थन
शांत शांत शांत
सुनिए, जया बच्चन
में हैं,
हम विरोध नहीं करेंगे।
जी की बहू की बेइज्जती सह के भी rahul gandhi नेता है, इसे कहते हैं।
हम congress के साथ चुनाव लड़ेंगे, congress के साथ चुनाव लड़ेंगे,
नहीं नहीं, कमाल
वो
हम
कमाल हो गया आज की चर्चा
हमारे
rahul gandhi के साथ हैं,
में,
गठबंधन का हिस्सा है, हम क्यों करें विरोध?
सोनिया गांधी के साथ, प्रियंका गांधी के साथ हैं।
ऐतिहासिक है ये चर्चा। मैंने मैंने कभी नहीं ऐसा सुना और, और ऐतिहासिक है चर्चा। यह कहा गया कि rahul gandhi हमारे नेता है और सब कुछ चीजें बोली गई, तो भगवान शंकर हमारे भगवान है, वासुदेव कृष्ण हमारे भगवान है, उनका कंपैरिजन आप नहीं कर सकते।
तो उनके खिलाफ किसी ने नहीं बोला,
फिर
तो हमने
उनके खिलाफ किसी ने नहीं बोला,
फिर यह भी बात है, फिर
कहा, हमने कोई अपमान किया?
उनके खिलाफ किसी ने नहीं बोला,
नहीं अपमान नहीं किया, लेकिन आपने बोला,
शिवजी, शिवजी नृत्य नहीं
किसी धर्म के
आपने
करते,
खिलाफ नहीं बोला।
आपने आपने ऋतिक रोशन के डांस के साथ वासुदेव कृष्ण के के नृत्य को और भगवान कृष्ण भगवान शंकर के तांडव को, अगर भगवान कृष्ण शंकर का तांडव
इनका वीडियो देख लीजिए, ऐसे यू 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 कर रहे थे, मजाक उड़ा रहे थे।
नृत्य नृत्य है, नृत्य नृत्य है।
होता है तो सृष्टि बचती रही है, यह कहा गया है, और ये ये साइंटिफिकली प्रूवन भी है।
आप बेवजह इसे भावनात्मक बना रहे हैं।
भावना है, भावनात्मक विषय
आहा,
शिव जी, शिव जी
बिल्कुल
आप बना
है, इनके
डमरू पर
रहे हैं।
लिए भी है और सवा सौ करोड़ हिंदुस्तानियों के लिए भी है।
नृत्य करते हैं, रमेश भाई, शिव जी डमरू पर नृत्य करते हैं, कृष्ण जी रास में नृत्य करते थे। इसमें क्या गलत है?
अरे rahul gandhi क्या कर रहे हैं? ये इसमें अपमान है।
इसमें क्या अपमान है? इसका मतलब आपको, आपको संस्कृति का ज्ञान नहीं है।
ये rahul gandhi के डिफेंस में बोला गया, ये अपमान है।
इसका मतलब आपको संस्कृति का
rahul gandhi के डिफेंस में बोला गया, ये
ठीक
ज्ञान नहीं है।
अपमान है।
ठीक ठीक
शिव जी हमारे सबसे श्रेष्ठ नर्तक माने जाते हैं।
अच्छा चलिए ठीक है, ये सुनिए सुनिए सुनिए, एक मिनट एक मिनट अमीश, तो कृष्ण भगवान जी की जो जन्मभूमि है उसको गिराने वाला औरंगजेब सही है, कृष्ण भगवान सही है?
ठीक है, सवाल सवाल कई सारे सवाल है, आपका भी सवाल है आपका। जी जी
नफरत की बात हम नहीं करेंगे। श्री कृष्ण प्रेम के देवता थे, श्री कृष्ण प्रेम के देवता थे, हम प्रेम की बात करेंगे।
आहा, अब नफरत आ गई। देखिए अभी कैसा नृत्य करते हैं, यूं घूम जाते हैं, जैसे ही एक पर्टिकुलर बात आई यूं घूम जाते हैं।
हाँ,
ये है आ, ए
अपनी बानी प्रेम की बानी, घर समझे ना गली समझे, या इसे नंद लाला समझे और या इसे ब्रज की लली समझे।
ठीक ठीक है, अब आपका सवाल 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 सवाल
भैया, तांडव की वाणी प्रेम की वाणी नहीं है।
मेरा सवाल सुधांशु सर से है। बहुत खुशी हुई आप एक अभिनेत्री जया अमिताभ बच्चन जी की बहू के लिए आप सम्मान में खड़े हुए हैं।
ऐश्वर्या बच्चन के लिए
पूछना चाहूँगी, जब दिल्ली में हमारी महिला खिलाड़ी बैठी थी, वहाँ पे धरने पे बैठी हुई थी, महिला आयोग की अध्यक्ष को घसीट के पुलिस ले जा रही थी, आप में से या बीजेपी के किसी नेता ने भी उनके लिए कोई आवाज़ नहीं उठाई, किस लिए?
बहुत बढ़िया सवाल, बहुत बढ़िया।
क्योंकि वो अमिताभ बच्चन की बहू नहीं थी इसलिए?
ठीक है, जवाब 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 ठीक है, जवाब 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 ले लेते।
या सर, सर इसके एक जवाब आप।
जी जी, जो रेस्टलर्स के साथ हुआ वो
जो वहां बैठी थी उनके ऊपर सुनिए, एक नहीं तीन लेवल की जांच हुई। दिल्ली पुलिस की जांच, इंडियन ओलंपिक कमेटी की जांच और सुप्रीम कोर्ट की जांच। और जो आपने कहा, मगर अंतर यह होता है, आपने देखा संदेश खाली पे चू,
देखिए ऐसे ही कोई मजबूर नहीं होता, कुछ तो आप लोगों की भी मजबूरियां रही होंगी कि आपको congress के साथ अलायंस करना पड़ रहा है। आप कहते हैं कि आप आप बीजेपी, आप अभेद किला है आम आदमी पार्टी का, लेकिन आपको भी समझौता करना पड़ रहा है कि आप चार सीटों पे लड़ो या तीन पे लड़ो, तो कुछ तो कमजोरियां और कमियां रही होंगी।
अरे राम मेरे आराध्य हैं, आपने इनसे बार बार पूछा ये गए, मैं तो तीन बार गया हूं, ठीक है।
पर आपकी नानी के आराध्य नहीं थे,
एक मिनट, एक मिनट सर, सर एक मिनट, मैं तीन बार गया हूं, वहां हमारी धर्मशाला बन रही है, मैं खुद इस पर ट्रस्टी हूं, और फिर जाऊंगा, आपके साथ भी चलूंगा, आप ले चलो मुझे। लेकिन राम, मैं, मैं सुबह जब पूजा करते हैं, सुबह पूजा करते हैं, फिर अपना काम करते हैं। काम को पूज को पूजा से अलग रखो सर। पूजा एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक एक सर, एक मिनट, एक मिनट सर, एक मिनट सर, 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 रामलला टेंट में थे सर, राम ना यहाँ है दिल में, राम टेंटों में नहीं रहा करते, राम मकान में नहीं रहा करते, राम किसी मंदिर में नहीं होते, राम दिल में होते हैं।
उसी राम को पूजा नहीं गया था मंदिर के अंदर, वो रामलला टेंट में थे, फटे हुए वो भी। हाँ।
राम जब टेंट में थे तब भी राम नाम सत्य हो रहा था लोगों का, आज भी हो रहा, कल भी होगा। राम ऐसी चीज नहीं है, राम
मगर खुदा मस्जिद में होते हैं। क्यों?
मैं आपको मौका दे रहा हूं।
राम को लाने वाले ये नहीं है। राम को तो वाल्मीकि जी लाए थे, उनसे तो दूर भागते हैं। क्यों नहीं वाल्मीकि जी की पूजा करवा लेते, क्यों नहीं वाल्मीकियों से वह पूजा कराते? इनकी हिम्मत नहीं है, क्योंकि इनकी राजनीति राम को बेचने की है। इन्होंने राम के नाम पे सत्ता करनी है। कराए ना वाल्मीकियों से पूजा कराइए सर, वहां पे ले जाइए।
ठीक है, सुधांशु त्रिवेदी का जवाब।
एक एयरपोर्ट का नाम रख दिया, सुनिए, वाल्मीकि जी के नाम पे एक एयरपोर्ट का नाम रख दिया ताकि वो साहब पार्टी के अंदर आ जाए। भारत रत्न दे दो, भारत रत्न को रेवड़ी बना दिया सर। रेवड़ी ऐसे बांट रहे हैं कि अब जो बोलेगा उसको लेकर उठा के दे
क्या बोल रहे हैं आप? नहीं
नहीं, ये शर्मनाक
देंगे,
भाई हद है,
नहीं, ये ये ये
ना ना
जिसको मर्जी उठा के दे देंगे, जिसको मर्जी उठा के दे देंगे, जिसको मर्जी उठा के दे देंगे।
जितने लोगों को भारत रत्न मिला उसका अपमान कर रहे हैं। लिमिट होती है बेहुदे की, किस तरह की
अरे बेकार की बात मत करो।
नहीं नहीं, ए, एक
बेहुदी, ये बेकार की बात है।
पहले क्यों नहीं दिया तुमने? चुनावी साल में क्यों दिया? पहले क्या कर रहे थे? तीन साल से एक भी भारत रत्न नहीं दिया तुमने, अभी कैसे दे दिया?
अच्छा ठीक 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 है, अब जवाब अब जवाब जवाब।
अभी इकट्ठे दोगे चुनावी साल में?
अब
भारत रत्न के बारे में मतलब आपका कहना है, सुनिए, पीजे कुरियन का अपमान है
रेवड़ी है रेवड़ी है रेवड़ी है।
बना रहे हैं ये रेवड़ी है नहीं, बना रहे हैं।
ये, कर्पूरी ठाकुर को रेवड़ी दी गई है, शर्म आनी चाहिए आपको बोलने के लिए।
अरे पहले दे देते ना, जब
चौधरी चरण सिंह को।
चौधरी चरण सिंह जी को रेवड़ी दी गई है,
नीतीश कुमार को लेना था तो, तो कर दिया।
एक
आपको कहना चाहिए
अब विपक्ष के साथी
अब अब
इसी पूरे लिमिट।
नहीं।
अब
अब अब शांत
जब वो
चिल्ला रहे हैं आप।
अब अब शांत, एक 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 करके अब आपने बात को रखा।
मेरा ये कहना, ठीक है ठीक है ठीक है,
अब मेरा मेरा निवेदन है इत्मीनान से हम चर्चा को करें। बहुत बड़ी चर्चा है और बहुत सारे करोड़ों व्यूअर्स है, सबसे देश का सबसे प्रभावी कार्यक्रम है और मैं बड़ी ज़िम्मेदारी से कह रहा हूं, डिजिटल मीडिया पे भी और टेलीविज़न मीडिया पे भी।
नहीं यार भाई देखिए, चिल्ला चिल्ली बहुत होती है, ये लोग फैक्ट में बोले, मैं किसी के में नहीं बोलता और ये हमेशा बीच में बोलने लगते हैं।
जी जी, अच्छा आप जी ठीक ठीक ठीक, आप अपने
और मैंने जितनी बातें बोली है फैक्ट के साथ बोली है, पैरा कोट करके बोली है, डेट कोट करके बोली है, और उसके बाद ये वाहियात पने की बात करते हैं।
भारत रत्न, भारत रत्न पे,
और भारत रत्न वो रेवड़ी नहीं था जब इंदिरा गांधी ने खुद अपने को दिया, जब जवाहरलाल नेहरू ने अपनी सरकार को दिया, बोलो रेवड़ी था कि नहीं,
भारत रत्न,
दिया उनको लोगों ने सरकार से, सुनो मैं जवाब दे रहा हूं, उनको सरकार से हटा के
बोलो रेवड़ी था कि नहीं, तुम्हारे साथ खड़े, बोलो रेवड़ी था कि नहीं, बोलो रेवड़ी था कि नहीं।
जी जी जी
आपको पावर में दिया ना,
हद होती है।
जी जी जी, अब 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 दूसरा
उनको सरकार से हटा के आपको पावर में दे दिया। आप इंदिरा गांधी को कॉपी
अपनी सरकार
दूसरा, अब राम
करते हो,
ने अपनी
मंदिर, अब राम मंदिर, एक
इनका रोल मॉडल
बनती
एक एक
इंदिरा गांधी है।
से अपने को भारत रत्न दिया, वो रेवड़ी बोलने की
एक, आप आपने तीन मिनट बोला, मैंने आपको साढ़े तीन मिनट बोला। जी जी,
नहीं ये बोले जा रहे तो जवाब
हिम्मत नहीं है
मैं आपको
मैं दूंगा इंदिरा देवी।
क्योंकि उनके चरणों में
दूंगा, मैं दूंगा, दूंगा।
हाँ सवाल लोगे तो जवाब मिलेगा,
झुक गया जाके।
अच्छा, लेकिन लेकिन
कर्पूरी ठाकुर को रेवड़ी है,
सुधांशु जी जवाब जरूर
लेकिन लेकिन आखिरी दौर,
पीजे कुरियन को रेवड़ी है, वाह,
देंगे, हम जवाब देंगे आपको, हम
अच्छा अच्छा, राम
आडवाणी जी को रेवड़ी है।
जवाब दे रहे हैं, हम जवाब देंगे
मंदिर, राम मंदिर, राम मंदिर के विषय,
लिमिट है।
आपको।
राम मंदिर के विषय पर जो बोला गया, उन्होंने बोला कि राम दिल में रहते हैं, राम को मंदिर की क्या बात है, हमारे तो दिल में है राम, ये कहा गया।
आ, तो केजरीवाल जी दर्शन करने का गए, दिल में दर्शन कर लेते, फिर वही क्या, फिर वही क्या?
यार फिर वही, अरे मैंने कहा मैं तीन बार गया, क्या बेमतलब की बात कर रहे हो?
<laughs> अरे भाई आपके
अरे भैया सिर्फ सुनो सुनो,
नहीं सही है तो
नेता का बोला, वो कहे मैं राम, अच्छा सुनिए एक मिनट, एक मिनट,
भूखे, सुनो सुनो, भूखे तो नहीं, बहुत सुन लिया आपने, हमारी भी सुन लो
एक
पूरी अब सुन लो, अरे सुनो तो
भैया। अरे
बस दस
भाई,
आपकी मन
दस दस
अरे भाई पूरी बात,
की बात तो रोज सुनते हैं, आपकी मन की बात ही सुनाते रहते हैं, हमारी भी सुन
दस दस एक,
चिल्लाइए मत।
लो, हमारी भी सुन लो।
इन्होंने ट्रेन चलवाई है दिल्ली से राम मंदिर जाने के लिए, कहीं नहीं कहा दिल में कर लो दर्शन।
हाँ चलाएंगे चलाएंगे, सुनो सुनो
ए भैया डिबेट में बोलने के लिए कुछ और और
जी जी
सुनो सुधांशु जी, सुधांशु जी सुन लो, बहुत भैया सुधांशु जी सुनो,
वोट के लिए कुछ और। और नानी जी ने कहा था कि उस मंदिर में भगवान वो नहीं स्वीकार करेगा, नानी जी की आत्मा दुखाकर चले
जी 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 जी,
सुधांशु जी,
गए। और सुनिए,
अच्छा ठीक ठीक ठीक
सुधांशु
इससे पहले
ठीक,
जी, अरे बोले जाओगे।
जाके चेक करिएगा, संजय सिंह और मनीष सिसोदिया जो दोनों जेल में 2022 के चुनाव में गए थे अयोध्या की नहीं, बोलिए
बोलिए, बताइए,
देखिए
क्यों गए थे?
जवाब जवाब।
सुनिए सुनिए, ये ना फिर वही कर रहे हैं।
ठीक है सुधांशु, अब शांत, एक मिनट आप
मेरा ये कहना है,
फिर वही क्या कर रहे हैं,
अब शांत,
भूखे भजन ना भजे गोपाला, गोपाला की पूजा भी होगी, राम की पूजा भी होगी, लेकिन काम धंधा भी तो होगा। ये कहते हैं काम कुछ नहीं करना।
तो करिए करिए काम करिए।
अरे अरे भाई केंद्र सरकार से सवाल हो रहा है ना, केंद्र सरकार से सवाल हो रही नहीं, नहीं आप फिर कंफ्यूज हो रहे हैं।
तो आपको क्या लग रहा है जो राम की पूजा, जो राम की पूजा करते, नहीं नहीं मैं कह रहा हूं जो राम की पूजा करते हैं वो काम नहीं करते क्या?
राम की पूजा करिए, अरे हमने, अरे भैया लोग नहीं, मैं खुद करता हूं, मैं बार बार आपसे कह रहा हूं, बात को समझिए। हम पूजा करते हैं, पूजा का एक समय, लेकिन उसके बाद में कर्म भी करना है। भगवान किसने सिखाया है कर्म नहीं करना, सिर्फ माला पर जपते रहोगे।
बिल्कुल करना है।
अरे काम भी तो कुछ कर लो। और जो बार बार कह रही है, सुनिए, ये एक अब आप बीच में बोल रहे हो, अब कौन बोल रहा है बीच में?
वो दारू लेके काम करो।
देखिए, चौधरी चरण सिंह जी का सम्मान भारत रत्न से करोड़ों किसानों का सम्मान था, ये करोड़ों भारतीयों का सम्मान था।
पॉइंट।
और इनकी ये सोच, इनकी ये मानसिकता दिखाती है कि सिर्फ और सिर्फ इनको वोट की राजनीति के लिए इस तरीके का पन्ना दिखाते थे ये congress के लिए।
मेरे को जवाब देने दीजिए इससे।
ये प्लेन पन्ना है, देख लीजिए, और ऐसा ही पन्ना दिखा दिखा के जनता को ठग लिया। और आज चौधरी साहब का सम्मान हो रहा है तो पेट में दर्द हो रहा है इनके।
अमित जी मैं इसका जवाब दूंगा, सुनिए मैं इसका जवाब दूंगा प्लीज,
आज
क्या क्या
मेरे को जवाब लेने दीजिए।
चौधरी साहब का सम्मान हो रहा है तो आम आदमी पार्टी वाले कह रहे हैं राम दिल में रहते हैं, पर नानी ने जो राम बताए थे उनसे पूछे बिना चले गए
अमित भाई, अमित जी इसका जवाब देना जरूर, ये
जी जी
अयोध्या वोट लेने के लिए,
रह गया था भारत रत्न वाला।
ठीक ठीक है, लेकिन अच्छा ठीक है, लेकिन ये क्या क्या भारत रत्न रेवड़ी है?
जनता को फिर से ठगने के लिए।
और ये तो सरकार का हक होता है। इंदिरा गांधी ने खुद को दे दिया भारत रत्न, राजीव गांधी को मिल गया भारत रत्न, पंडित नेहरू को मिल गया, चौधरी चरण सिंह को मिल गया, कर्पूरी ठाकुर को मिल गया।
नहीं, राजीव जी को तो बाद में मिला, इंदिरा जी और नेहरू जी ने खुद अपनी सरकार में अपने को लिया भारत।
तो बड़ी तकलीफ हो रही है विपक्ष को, पूरा विपक्ष को तकलीफ हो रही है कि, कर, कि जमीनी नेताओं को अगर भारत रत्न मिला है तो।
सबसे झूठी पार्टी तो बीजेपी है, बहुत झूठी पार्टी।
चलो इनसे फैक्ट पूछ लेते हैं, रेसलर बेटियों के बाद भी।
बीजेपी की फुल फॉर्म है बहुत झूठी पार्टी।
ठीक है ठीक है, आ, फाइनल राउंड, फाइनल राउंड, दस सेकंड, नहीं नहीं, एक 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 सेकंड, एक सेकंड, पांच सेकंड, पांच सेकंड, लास्ट के पांच सेकंड।
मैं भारत भारत रत्न पे जवाब देना प्लीज। एक।
चलिए अब फैक्ट ही बता देता हूं। इन्होंने कहा कि राम मंदिर के साथ काम होना भी जरूरी है, तो जब राम मंदिर आया है, चार करोड़ गरीबों को गरीब आवास दे के आया है, ग्यारह करोड़ लोगों को शौचालय दे के आया है, चौदह करोड़ घरों में नल लेके आया है, हर गांव में बिजली, हर गांव में सड़क लेके आया है, भारत को पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बना के आया है, चौथा बड़ा स्टॉक एक्सचेंज बना के आया है, तीसरा बड़ा सुनिए ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर बना के आया है, दूसरा बड़ा मोबाइल हैंडसेट का मैन्युफैक्चरर बना के आया है, इंफ्रास्ट्रक्चर में सबसे नंबर वन का इन्वेस्टमेंट लेके आया है और all G seven G twenty countries में हाईएस्ट ग्रोथ रेट वाली इकोनॉमी लेके आया है और चांद के अछूते कोने को छूने वाले भारत
लपेटो लपेटो। अरे 80 करोड़
बहुत बढ़िया,
के साथ आया है।
लोगों को खाना नहीं खिला पाए,
बहुत बढ़िया। तो बहुत
तब समझ में आया है।
80 करोड़ लोगों को खाना नहीं दे पाए।
बहुत शुक्रिया आप लोग इस चर्चा में आए, आपने पार्टिसिपेट करा, आप सबका भी बहुत बहुत साधुवाद। आप इस कार्यक्रम में मेरे साथ हिस्सा रहे, आप सबका कि आप सबके लिए भी जोरदार तालियां मेरे मेरे युवा मित्रों के लिए जिन्होंने अपनी बात को रखा। लेकिन क्या वाकई गठबंधन बीजेपी का खेल बिगाड़ पाएगा या फिर बीजेपी का खेल ही सबसे बड़ा खेल है, वही पॉलिटिकल खेल है, यह आने वाला दौर और वक्त बताएगा। आपने इस कार्यक्रम को देखा, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद और वंदे मातरम।